A very good evening to all of you. My name is Anoop Upadhyay. आज हम सभी लोग एक और नए एक्ट को डील करने वाले हैं, that is Hindu minority and guardianship act 1956। Dear students, जैसा कि मैं आप सभी को बताना चाहूंगा, जो हिंदू लॉ की हमारी कड़ी चली थी, अगर आप देखेंगे बैक टू बैक सारे क्लासेस अगर आप लोग धीरे धीरे देखेंगे तो आपको कहीं जाने की जरूरत है ही नहीं। सारा का सारा कंटेंट आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूं जो कि आपके एग्जाम के लिए, Judiciary के लिए परफेक्ट लेवल पर रहेगा। तो I hope सभी लोग यहां पर आगे होंगे एंड परफेक्ट तरीके से मैं स्टार्ट कर रहा हूं। ये आपकी कंटिन्यूटी लेक्चर्स में पार्ट वाइज आती रहेंगी। आज इस एक्ट को एक ही शॉट में मैं वापस से बोल देता हूं, आज मैं इस एक्ट को One Shot में मेंस प्लस प्री, मतलब ध्यान रखिएगा मेंस प्लस प्री के पर्पज से कराऊंगा, ताकि आपका मेंस के आंसर राइटिंग भी क्लियर हो जाए और प्री में भी आप अच्छे मार्क्स ला सकें अगर इसका प्रश्न आता है तो। अब देखिए, दो वर्ड्स हैं, माइनॉरिटी एंड गार्जियनशिप, राइट। तो सभी लोगों को एक बार मैं मेरी तरफ से, जितने लोग हैं, नेम लेना पॉसिबल नहीं, बट सभी को अ वेरी गुड इवनिंग और मेरी तरफ से एक प्यारा सा जय हिंद एंड जय भारत। Thank you. चलिए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। देखिए जी, ये पूरा है हमारा ब्रह्मांड, कहने का मतलब हिंदू लॉ का ब्रह्मांड। हिंदू विधि जो हम पढ़ेंगे दोस्तों, सभी को हेलो, सभी को हेलो। आइए, जो हिंदू विधि हम पढ़ेंगे उसका पूरा का पूरा चार्ट मैंने आप सभी के समक्ष रख दिया है। देखिए, सबसे पहले हमने हिंदू मैरिज एक्ट के पार्ट वन से लेकर पार्ट थ्री, वन टू थ्री पार्ट कर लिया है। फिर उसके बाद आज हम सभी लोग Hindu minority and guardianship act, short में इसको मैं लिखूंगा एच एम जी ए, तो आप लोग पहचान जाइएगा हिंदू, इसी एक्ट का नाम लिख रहा हूं, ठीक है, हिंदू अप्राप्तवयता और संरक्षकता अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन। फिर उसके बाद दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे Hindu adoption and maintenance act, जिसको कहते हैं हिंदू दत्तक तथा भरण पोषण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन। लेकिन इस थर्ड नंबर, ये एक नंबर, दो नंबर, थर्ड नंबर, इस थर्ड एक्ट को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को एक बात बताना चाहूंगा साथियों कि इसमें भी मेंटेनेंस की बात बोली गई है सेक्शन नंबर चौबीस, पच्चीस, छब्बीस में, सत्ताईस में। तो उसका एक लेक्चर जो आएगा पार्ट फोर, जस्ट इस एक्ट के खत्म होने के बाद ये पार्ट फोर यहां आएगा, फिर आपकी इस लेक्चर की शुरुआत होगी। I hope you got my point, what I want to convey you. So अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों, तो एक बार सभी लोग थम्स अप कर दें कि भैया एकदम परफेक्ट है, बस क्लास को स्टार्ट कर दी जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हिंदू मैरिज एक्ट के बाद।
देखिए एक बात और याद रखिएगा दोस्तों, यह 1955 है, बाकी सारे के सारे एक्ट 1956 वाले ही रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Hindu minority and guardianship act, right. So देखिएगा यहां पर सबसे पहले मैं जब भी आपको कोई भी एक्ट पढ़ाता हूं तो थोड़ा सा मैं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी बताता हूं। मैं अभी बताऊंगा, बस एक बार इस एक्ट का स्ट्रक्चर जरा देख लेते हैं साथियों। हिंदू अप्राप्तवयता और संरक्षकता अधिनियम Hindu minority and guardianship act 1956 के बारे में क्या कह रहा है। एक्ट नंबर जो है दोस्तों 32, मुंह में दांत कितने हैं 32, माइनॉरिटी बच्चा दिन भर हंसता रहता है तो हंसेगा तो दांत दिखाएगा, दांत कितने हैं 32, एक्ट नंबर 32। हम्म, अच्छा कुल धाराएं कितनी है? 13 सेक्शंस इसमें दिए गए हैं, 13 के 13 सेक्शंस को हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। फिर अगर मैं बोलूं इस एक्ट का प्रियम्बल क्या है, इस एक्ट का उद्देश्य क्या है, तो इसके दोस्तों दो उद्देश्य हैं। क्या पहला उद्देश्य? टू अमेंड एंड कोडिफाई, मतलब संशोधित और संहिताबद्ध करना। किस चीज को? लॉज को। जितने भी कानून हैं, जितने भी विधियां हैं, उनको क्या करना है दोस्तों? उनको संशोधित और संहिताबद्ध करना है, अमेंड और कोडिफाई करना है उन लॉज को। वह लॉज, वह विधियां, वह जो विधि है वो किससे संबंधित है? इनके दो पार्ट है। पहला माइनॉरिटी अप्राप्तवयता से संबंधित कानूनों को अमेंड और कोडिफाई करना। फिर उसके बाद गार्जियनशिप, इसको guardianship बोलते हैं। गार्डियनशिप जो होता है संरक्षकता कहते हैं, संरक्षक के संबंध में कानूनों को डील करना। दोनों एक साथ क्यों आए दोस्तों? संरक्षण, संरक्षण की आवश्यकता किसको होगी? अरे संरक्षण की आवश्यकता बच्चे को होगी। यस और नो? मैं यही तो पूछ रहा हूं, दोनों एक साथ क्यों दिए? लॉ लेजिस्लेचर का पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, क्योंकि माइनर को ही guardianship की आवश्यकता होगी, दूसरे को क्या कर, करने की आवश्यकता है बॉस, इसलिए इन दोनों को एक साथ दिया गया है। चलिए हिस्टोरिकल बैकग्राउंड इसका बड़ा छोटा सा है, शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाता है दोस्तों। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या कहता है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ध्यान से देखिएगा। इस एक्ट के शुरू होने से पहले, इनिशियली मतलब प्रारंभ में, क्या कह रहा हूं, प्रारंभ में क्या हुआ था, 1890 में एक कानून आया था जिसका नाम था, मेरा कहने का मतलब Hindu minority and guardianship act 1956 के पहले भी क्या गार्डियनशिप नहीं था क्या? क्या कोई बच्चे को संरक्षण नहीं मिलता था क्या? तो आंसर आएगा अरे मिलता था 1956 के पहले भी। तो मैं ये पूछ रहा हूं आप सभी से, वह संरक्षण किस प्रकार का था, किस एक्ट में था? तो एक, एक पुराना एक्ट था दोस्तों, उसका नाम था guardianship and wards act 1890, मतलब हिंदी में संरक्षक और प्रतिपाल्य अधिनियम 1890।
अब इस एक्ट के बाद जो एक्ट आया उसका नाम था 1956 में Hindu minority and guardianship act 1956। कहने का मतलब पहले हमारा जो गार्जियनशिप था, गार्डियनशिप था, वो इससे डील होता था 1890 से, लेकिन उसके बाद 1956 में एक हिंदू लॉ के अंदर कानून आया Hindu minority and guardianship act 1956। लेकिन दोस्तों ये बोला गया कि जो ये जो लेजिस्लेशन है ना अभी प्रेजेंट वाला हिंदू लॉ का, यह एक कंप्लीट लेजिस्लेशन नहीं है। गेटिंग माय पॉइंट? यह कभी भी एक पूर्ण विधान नहीं है, पूर्ण पूर्ण कानून नहीं है। It is an incomplete law. मतलब जो हिंदू लॉ के अंदर Hindu minority and guardianship act है, यह अपने आप में कंप्लीट नहीं है, यह क्या है, अधूरा है। तो इसको पूरा कैसे करें, इसको पूरा कैसे करें दोस्तों? देखिए, it is supplemental law to guardian and guardianship and wards act 1890। बहुत बढ़िया, यहीं से प्रश्न बनेगा प्री का। मतलब ये एक्ट आपका अधूरा है, अच्छी बात है दोस्तों। तो भैया इसको पूरा कौन करता है? इसको पूरा करने के लिए ये पुराना वाला जो ओल्ड एक्ट है वो पूरा करता है। मैं इस एक्ट का भी एक सेक्शन आपको लास्ट में बताऊंगा, सेक्शन नंबर 39, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है मेंस पर्पस से। इस एक्ट का भी कुछ आपको मैं ओवरव्यू दूंगा, ठीक है। अब देखिए, तो सबसे पहले इस एक्ट को आने से पहले इनिशियली 1890 में guardianship एंड वार्ड्स एक्ट 1890 था। उसके बाद 1956 में दूसरा नया कानून आया Hindu minority and guardianship act 1956, लेकिन ये अपने आप में अधूरा कानून नहीं था, अधूरा कानून था। इसको कंप्लीट करने के लिए इस एक्ट की हेल्प ली जाती है। It is supplemental law to guardianship and wards act. मतलब यह जो एक्ट है यह किसको सप्लीमेंट करता है? इस एक्ट को सप्लीमेंट। सप्लीमेंट का मतलब कंप्लीट करता है दोस्तों। क्या कह रहा हूं? कंप्लीट करता है। तो Hindu minority and guardianship act complete करता है, किसको करता है? Guardianship एंड वार्ड्स एक्ट 1890 को। यह संरक्षक और प्रतिपाल्य अधिनियम 1890 का अनुपूरक है। यही बात सेक्शन 2 में आई हो बोली है, देख लीजिएगा। यस, मेंस के लिए ही तो आया हूं निक्की गौड़, और प्री के लिए एज वेल। चलिए, it is an addition not in derogation. यह अतिरिक्त में है, अल्पीकरण में नहीं है। भैया ये बोल रहा है ना, it supplements to the old law, तो इसका मतलब क्या हुआ? ये एक्स्ट्रा लॉ है जो हमारा हिंदू लॉ पढ़ रहे हो ना, इसको मैं क्या ऐसे लिख सकता हूं स्टूडेंट्स कि ये जो एक्ट है ये एक्स्ट्रा लॉ है? यस, बिल्कुल लिख सकते हैं। या इसको ऐसे लिख सकते हैं, यह एक एडिशनल लॉ है।
बिल्कुल लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। क्या ये कंप्लीट करता है? यस, ओल्ड लॉ को ये क्या करता है? ओल्ड लॉ को ये कंप्लीट करता है। कंप्लीट के अलावा सप्लीमेंट करता है, पूरक के रूप में काम करता है। यह पूरक है किसका? 1890 वाले guardianship act का। बोलो आया क्या समझ में? अब इसके बाद देखिएगा, आफ्टर द एनेक्टमेंट, वापस सुनिए, after the enactment of Hindu marriage and guardianship act 1956 following changes has been made. मतलब जब हिंदू मैरिज guardianship Act 1956 आया तो इसके आने के बाद कुछ परिवर्तन तो हुए ही होंगे। तो चलिए देखते हैं इनके आने के बाद क्या परिवर्तन हुए हैं। देखिएगा, ये गलत है, कितने परिवर्तन हुए हैं। पहला इंप्रूवमेंट, देखो मेरे को ये बात समझानी है आपको कि पहले से guardianship Act था, guardianship and guardianship and wards act 1890, तो प्रेजेंट एक्ट क्यों आया? क्योंकि कुछ परिवर्तन की जरूरत थी, अल्टरेशंस की जरूरत थी। <clears throat> देखिए, improvements in the women's status, जो पहले महिलाओं की स्टेटस थी, सामाजिक स्थिति थी, उसमें क्या होता था? उसमें गार्डियनशिप नहीं था। पहले महिलाओं को गार्डियनशिप के राइट्स नहीं होते थे, सिर्फ पिता के पास होते थे। लेकिन जैसे ये कानून आया दोस्तों, माता और पिता दोनों के पास संरक्षकता के अधिकार मिल गए हैं। तो इस तरह से माताओं को और, और जो आपकी महिलाएं हैं, वीमेन्स हैं, उनकी सामाजिक स्थिति में, उनके स्टेटस में सुधार लाने के लिए यह एक्ट को लाया गया। फिर दूसरा क्या ऑब्जेक्ट था, इस, क्यों लाया गया? Changes regarding the power of de facto guardian. अभी मैं इसको पढ़ाऊंगा सेक्शन 11 के साथ कि डी फैक्टो गार्डियन क्या होता है। तो डी फैक्टो गार्डियन के अंदर चेंजेस लाने के लिए भी ये लेके आया है। तीसरा, the act limits the power of natural guardian with respect to property of minor. मतलब ये क्या कह रहा है, अधिनियम नाबालिग की संपत्ति के संबंध में नैसर्गिक संरक्षक की शक्ति को सीमित करता है। मतलब जो आप नेचुरल पेरेंट्स हैं और माइनर के पास कोई प्रॉपर्टी है, तो ऐसा नहीं माइनर की प्रॉपर्टी जब चाहो तब बेचो, चाहे जो करो, नो। आपके राइट को, पेरेंट्स, नेचुरल पेरेंट्स के राइट को थोड़ा रेस्ट्रिक्ट किया गया है इस एक्ट के माध्यम से। कुल मिला के माइनर को भी प्रोटेक्शन दी गई और पेरेंट्स को संरक्षकता के अधिकार प्रदान किए गए इन जनरल। तो these are the necessity why Hindu Hindu minority guardianship act is there. क्यों, क्यों लाया गया जब पहले से ये guardianship Act था? तो तीन प्रश्न आप तीन पॉइंट लिख के आ सकते हैं। अब चलिए एक्ट की शुरुआत कर रहा हूं, बहुत ही आराम से ध्यान से सुनते रहिएगा, राइट। देखिए धारा एक क्या कहती है दोस्तों, तेरह सेक्शन से तेरह के तेरह सेक्शन को विद केस लॉज हम आज समझेंगे। पहला सेक्शन वन क्या कहता है, शॉर्ट टाइटल एंड एक्सटेंट की बात करता है। इस कह रहा है Hindu minority and guardianship act 1956, Hindu अप्राप्तवयता और संरक्षकता अधिनियम 1956 इसका शॉर्ट टाइटल है। और ये कहां लगता है, ये पूरे भारत पर लगता है, it applies, it extends to the whole of India. लेकिन क्या ये भारत के बाहर भी लगता है? यस, अगर आपका डोमिसाइल इंडिया में हो, डोमिसाइल कहां हो? इन इंडिया, आपका अधिवास, इसका मतलब होता है अधिवास, अगर आपका अधिवास भारत में है और आप भारत के बाहर कहीं भी चले जाएं, चाहे अमेरिका चला जाए, चाहे कहीं भी चले जाएं, यह आपका एक्ट पीछा नहीं छोड़ेगा, आपके ऊपर भी यह एक्ट लागू हो जाएगा। जैसा कि मैं आप सभी को बताना चाहता हूं साथियों, देखिएगा इसका थोड़ा सा लैंग्वेज फॉर्म में भी आप समझिएगा सेक्शन नंबर टू को, प्लीज वेट। देखिएगा क्या लिखा हुआ है दोस्तों, ये लिखा हुआ है शॉर्ट टाइटल एंड एक्सटेंट, ये नाम बता दिया। विस्तार के बारे में जरा देखिए बेयर एक्ट क्या कहता है। It extends to the whole of India and applies also to Hindus domiciled in the territories to which this act extend. यह एक्ट जहां पर एक्सटेंड होता है वहां वहां पर सबके ऊपर लगेगा। Who are outside the said territories, मतलब भारत के बाहर extra territorial boundary, very nice Muskan, तो जो एक्स्ट्रा टेरिटोरियल बाउंड्रीज में रहते हैं उनके ऊपर भी एक्ट लगेगा। आईपीसी का वही सेक्शन वापस अप्लाई होगा। हालांकि ये सारे प्रोविजंस मैं आपको पढ़ा चुका हूं हिंदू मैरिज एक्ट के पार्ट वन में, जाके वहां पे भी आप रेफर कर सकते हैं दोस्तों। पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया थोड़ा सा कमेंट कर दिया करो, बताइए। ऐसा तो नहीं है मैं झूठ बोल रहा हूं, बिल्कुल आपको मैंने हिंदू मैरिज एक्ट के पार्ट वन में ये सारे पॉइंट्स को क्लियर किया था। फिर देखिए एक और पॉइंट आता है दोस्तों, सेक्शन वन क्या था, शॉर्ट टाइटल एंड एक्सटेंट। अब उसके बाद सेक्शन टू आएगा आप सभी का। सेक्शन टू क्या कहता है, धारा दो क्या कहती है, Hindu marriage and guardianship act जो है उसके संबंध में यह जो एक्ट है दोस्तों यह एक सप्लीमेंटल है किसके लिए, to the guardians and wards act 1890। अरे ये जो पहले बात बता दी वही सेक्शन टू रिवाइज कर रहा है कि Hindu marry Hindu minority and guardianship act 1956 संरक्षक और प्रतिपाल्य अधिनियम 1890 का क्या है, पूरक है। पूरक का मतलब ये इसको कंप्लीट करता है दोस्तों, क्या करता है, कंप्लीट करता है। बोलो आया क्या समझ में? यस। अब चलिए सेक्शन तीन की बात करते हैं, एप्लीकेशन ऑफ द एक्ट, मतलब इस एक्ट का लागू होना। इसको क्या कहते हैं सेक्शन तीन को, अधिनियम का लागू होना। जब कभी भी दो क्वेश्चंस आ जाए कि अगर आपसे कोई पूछे एप्लीकेशन ऑफ द एक्ट के बारे में समझाइए, तो आपको लिखना है हु इज hindu, मतलब इसका आंसर अगर क्वेश्चन ऐसे आ जाए हु इज hindu, तो ही यही सेक्शन तीन वाला ही आंसर आपको लिखना है। एक वह हिंदू होगा जो सेक्शन तीन में इस प्रकार दिया गया है। अब चलिए, मैंने आपको हिंदू मैरिज एक्ट में चार्ट मैंने बना तो दिया था बट ला नहीं पाया था, मिस हो गया था वो चार्ट। तो हिंदू मैरिज एक्ट के अंदर भी ये चार्ट आप इन्वॉल्व कर सकते हैं। देखिए क्या चार्ट है, Who is Hindu, देखिए कितना प्यारा चार्ट आपके लिए मैंने बनाया है। कभी कभी लेट होता हूं तो माफ कीजिएगा, क्योंकि यही सब काम में लगा रहता हूं। फिर इन डब्बों में हिंदी भी भरता हूं, देखो आगे भी हिंदी आपके लिए भरी होगी मैंने, यहाँ पे तो नहीं पॉसिबल है बट आगे बताता हूं। देखो ये सब हिंदी में भी लाऊंगा आपके, देख रहे हैं आप, ये सब हिंदी में लाऊंगा जहां तक पॉसिबल होगा। तो थोड़ा बहुत क्या होता है, चीजों को जमाने में टाइम लगता है दोस्तों, तो आप लोग थोड़ा सा वेट कर लीजिए लीजिएगा, राइट। Thank you भरत भाई, thank you so much. And uh, आगे चलते हैं। Who is Hindu, Hindu कौन है? हिंदू मैं हूं, आप हो, पड़ोसी है, ऐसा नहीं बोल सकते हैं, लॉ की तरीके से जवाब दीजिए। तीन कैटेगरी में बांटा गया who is Hindu, A, B और सी। मतलब सेक्शन तीन का क्लॉज वन जो है उसके अंतर्गत देखिए ए बी सी तीन कैटेगरीज है, राइट। देखो हिंदू बाय रिलीजियन, जो धर्मतः हिंदू हो, चाहे अब देखो इनकी हिंदी आप लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये सब इजी इंग्लिश है। देखिए who is Hindu, Hindu कौन है? हिंदू बाय रिलीजियन, जो धर्मतः हिंदू हो वह हिंदू है। एंड इट इंक्लूड्स, इसका प्लस का मतलब क्या है? इट इंक्लूड्स कौन कौन? पहला वीर शैव, जो वीर शैव होते हैं दोस्तों, क्या कह रहा हूं, वीर शैव, ठीक है, वीर शैव भी क्या किसमें आते हैं? हिंदू में आते हैं। लिंगायत भी, इसको लिंगायत हिंदी में भी लिंगायत लिखेंगे, जो लिंगायत है वो भी हिंदू है। और ये फॉलोवर का मतलब होता है, ये वाला यहां पर आएगा, ठीक है। फॉलोवर का मतलब ये होता है दोस्तों, जो उपासक हो, किसका? ब्रह्म समाज का उपासक हो। गेटिंग माय पॉइंट? जो ब्रह्म समाज की पालना करता हो वह भी ब्राह्मण है, जो प्रार्थना समाज का फॉलोवर हो वह भी आ, आ, वो भी हिंदू है, माफ कीजिएगा। ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज या आर्य समाज, अगर आप इन तीनों समाज के फॉलोवर हैं तो भी आप कौन हैं? हिंदू हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं, बी क्लॉज में आइएगा। जो कोई भी बुद्धिस्ट है, जैन है और सिख है, बाय रिलीजन धर्मतः बुद्धिस्ट है, क्या बोल रहा हूं दोस्तों? बुद्धिस्ट है, ठीक है। जो कोई भी जैन है या कोई भी सिख है तो वो अपने आप में सब क्या है दोस्तों? वह धर्म से हिंदू है। तो बुद्धिस्ट, जैन, सिख भी हिंदू की डेफिनेशन में आ गए। I am not clearly visible Diksha, okay, मैं टेक्निकल टीम से बात करता हूं। आई होप आप अपना एच डी एच डी में चले जाइए, सेटिंग्स में जाके, right. Any other person domiciled in the territory where Hindu marriage, इसको वर्ड को एक हटाइएगा, थोड़ा सा चेंजेस है दोस्तों। देखो any other person domiciled in the territory, ऐसा कोई भी व्यक्ति जो अधिवासी है, कहां का अधिवासी है दोस्तों?
अपने इस टेरिटरी का, इन द टेरिटरी जहां पर hindu minority एंड, इसकी जगह लिख दीजिएगा ऐसे, Hindu minority and guardianship act extends. जहां जहां पर hindu minority और guardianship act एक्सटेंड होता है जिन व्यक्तियों के ऊपर जो डोमिसाइल्ड है वो भी हिंदू कहलाएंगे। लेकिन कोई भी व्यक्ति जो डोमिसाइल्ड है, ओके ओके एसबीएन थैंक्स, जो कोई भी यहां पर डोमिसाइल्ड है अच्छी बात है, बट वह अगर not a Muslim, not a Christian, Parsi और ज्यू, ऐसा थोड़ी ना है मुस्लिम को पकड़ोगे कहोगे तुम भी हिंदू, तुम भी डोमिसाइल हो यहाँ के, ऐसा नहीं चलेगा। पारसी को पकड़ा तुम हिंदू, तब तो फिर बचेगा ही क्या, फिर हिंदू लॉ मुस्लिम लॉ पढ़ेंगे ही क्यों? समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? सब हिंदू लॉ ही चलेगा। कहने का मतलब यह है कि सारे व्यक्ति, सारे पर्सन्स हिंदू होंगे जिनके ऊपर Hindu minority and guardianship act apply होगा, लेकिन अगर वो मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी और ज्यू हैं तो वो इस कैटेगरी में नहीं आएंगे, दे आर नॉट हिंदू। इसी चीज को मैं आगे बढ़ा रहा हूं, इसी चार्ट को ध्यान से देखिएगा। यस और नो, वही चार्ट है, हिंदू, नॉट मुस्लिम, क्रिश्चियन और पारसी जो नहीं है ये। बट इस पूरी बात का एक अपवाद है दोस्तों, जिनके ऊपर हिंदू लॉ के प्रोविजंस अप्लाई होते हैं, जिनके ऊपर हिंदू के कस्टम अप्लाई होते हैं, जिनके ऊपर यूसेस अप्लाई होते हैं दोस्तों, वो क्या होते हैं? वो हिंदू होते हैं। लेकिन ये नेगेटिव सेंस में मैं बोल रहा हूं, जिनके ऊपर हिंदू लॉ, कस्टम और यूसेस अप्लाई नहीं होते हैं, लागू नहीं होते हैं, वो क्या कहलाएंगे? वो क्या कहलाएंगे? लागू नहीं होते, वो क्या कहलाएंगे दोस्तों? वो कहलाएंगे नॉट अ हिंदू। बस, अगर हिंदू लॉ ही नहीं लग रहा है आपके ऊपर, आपके ऊपर कोई भी कस्टम नहीं अप्लाई हो रहा है, रूढ़ी प्रथा नहीं अप्लाई हो रही है, ठीक है, इनको रूढ़ी और प्रथा ही कहते हैं, रूढ़ी और प्रथा, ये अगर लागू नहीं हो रहा है हिंदू लॉ का, तो कुल मिला के दोस्तों वह हिंदू नहीं है। Thank you, thank you Madhu Verma sir. इसका पीडीएफ ही मिलेगा क्या? आप अच्छा पढ़ा, ठीक है, पीडीएफ में अवेलेबल करा दूंगा, ठीक है, कोशिश करता हूं सारे पीडीएफ अवेलेबल कराऊं। चलिए ओके, अब आगे की बात करते हैं स्टूडेंट्स। जैसा कि आपने एक्सप्लेनेशन देखा था, मैं फिर से बोल दे रहा हूं, आप लोगों ने एक्सप्लेनेशन पढ़ा था। एक्सप्लेनेशन को बोलते हैं व्याख्या, मतलब जो चीजें आप सभी ने 45 मिनट्स क्लास चलेगी, please don't disturb the class. Okay, Hindu law and uses. चलिए एक बात बताना चाहूंगा, आज हमारे डॉक्टर साहब हैं, उनका बर्थडे है, तो सभी लोग डॉक्टर प्रवेश गौतम को एक हैप्पी बर्थडे आप सभी लोग बोलिएगा। क्लास एंड होएगी, खूब बढ़िया से पढ़ाऊंगा, फिर इन लोग के साथ पार्टी करूंगा, राइट? बोल दीजिए सब लोग एक बार हैप्पी बर्थडे, ताकि वो मैसेज नहीं करेंगे फिर। ओके, अब चलिए दोस्तों, मैंने अभी तक आप सभी को यह पढ़ाया हिंदू कौन है, बधाई हो, अब आपको पता चल गया। अब देखिए दोस्तों, ये एक्सप्लेनेशन क्या बोलता है? अब चाइल्ड है, उसके दोनों पेरेंट हिंदू हैं, ध्यान से सुनिएगा, चाइल्ड जिसके बोथ पेरेंट्स हिंदू हैं, बट चाहे वो बच्चा लेजिटिमेट हो चाहे वो बच्चा इलेजिटिमेट हो, जारज या ये ऐसे कुछ बोलते हैं, इलेजिटिमेट हो, तो भी डजंट मैटर, नो इफेक्ट, इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। मेरा कहने का मतलब, अगर आपके माँ-बाप दोनों हिंदू हैं दोस्तों, तो आपका बच्चा चाहे लेजिटिमेट हो चाहे आपका बच्चा इलेजिटिमेट हो, है तो आपका पुत्र या पुत्री आपके जिगर का टुकड़ा, इसलिए वो हमेशा हिंदू ही होगा। तो कभी भी हिंदुइज्म को चेक करने के लिए लेजिटिमेसी और इलेजिटिमेसी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। चलिए आगे की बात, क्लॉज बी की बात करते हैं दोस्तों। Child one of whose parent is Hindu, वह बच्चा जिनमें से उनके कोई माता पिता हिंदू हो, मतलब एक, एक मान लीजिए मुस्लिम है एक पेरेंट और दूसरा हिंदू है, हिंदू मुस्लिम ने आपस में शादी कर ली, तो अब होने वाला इनका जो प्रोडक्ट है, जो ये बाबू है, ये क्या कहलाएगा? ये छोटा बाबू का ये देखा जाएगा इसका पालन पोषण कैसे हुआ है, ये बच्चा पूजा कर रहा है कि ये बच्चा नमाज पढ़ रहा है। अगर ये बच्चा पूजा कर रहा है, इसका एज ए हिंदू पालन पोषण हुआ है, तो यह चाइल्ड भी क्या कहलाएगा? हिंदू कहलाएगा। बस इतनी सी बात। तो कभी भी हिंदू मुस्लिम के केस में ब्रॉटअप को चेक किया जाता है, पालन पोषण को चेक किया जाता है। फिर सी पॉइंट देखिए क्या कह रहा है इसका। अगर कोई व्यक्ति, एनी पर्सन का मतलब होता है कोई व्यक्ति, कोई व्यक्ति के संबंध में क्या कह रहा हूं, अगर वो कन्वर्ट है या फिर रिकन्वर्ट है, मतलब कोई भी व्यक्ति जो धर्मांतरण कर लेता है, कन्वर्ट का मतलब धर्मांतरण कहते हैं दोस्तों, अगर उसने हिंदू धर्म को अपना लिया है तो हिंदू कहलाएगा। लेकिन अगर कोई व्यक्ति हिंदू से मुस्लिम हो गया, फिर उसको अपने घर की याद आई, फिर से वो हिंदू हो गया, रिकन्वर्ट है, तो वह भी हिंदू होगा। कहने का मतलब चाहे आप कन्वर्ट हो जाइए चाहे आप रिकन्वर्ट हो जाइए, हो आप हिंदू में रहे तो हिंदू ही कहलाएंगे, इसमें कौन सी बड़ी बात है। अब देखिए सेक्शन तीन का ये मैंने क्लॉज एक पढ़ाया है दोस्तों, आई होप आपकी उम्मीदों पर मैं खरा उतरा हूं। तीन का एक बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया है। अब तीन का दो देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है संविधान। बहुत प्यारा सब्जेक्ट है दोस्तों, मजा आता है पढ़ने में। संविधान जो है वह सेक्शन तीन के क्लॉज टू में है। ये क्या कहता है, इसके अंदर अनुच्छेद है कौन सा, तीन सौ छाछठ का पच्चीस। इसके अंदर एसटी के बारे में बात की गई, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के। अगर इन एसटीज पर Hindu minority and guardianship act नहीं अप्लाई होता है, नॉट अप्लाइड, लागू नहीं होता है, लागू नहीं होता है, तो क्या होगा? ये कह रहा है तीन सौ छाछठ का 25 कि भैया एसटी की बात करता है, शेड्यूल्ड ट्राइब्स की, अगर आपके ऊपर Hindu minority and guardianship act 1956 लागू नहीं होता है तो क्या होगा? देन सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो नोटिफिकेशन, अधिसूचना जारी करके ऑफिशियल गैजेट में डायरेक्ट निर्देश दे सकती है कि वह एसटी हिंदू कहलाएगा। गेटिंग माय पॉइंट? तो कई लोगों को सर बाबू नमाज और पूजा भी पढ़ता है तो क्या होगा सर? फिर हम उसकी इच्छा पर जाएंगे। ऐसा नहीं है कोई भी व्यक्ति दो धर्मों को अपनाकर नहीं चल सकता है कि वो अपने अपने डॉक्यूमेंट में लिखे कि मेरा नाम क्या, मेरा नाम ये हिंदू मुस्लिम, ऐसा नहीं। ध्यान से समझिएगा, उस बच्चे को क्या करना पड़ेगा, किसी एक धर्म को मेंशन करना पड़ेगा, डिपेंड्स ऑन हिज विश, ये बच्चे के ऊपर छोड़ा जाएगा, राइट। अब देखते हैं आगे की बात। हाँ, अच्छा सोच लेते हो आप लोग राजेश जी, कोई बात नहीं है ना। सुबह क्या नमाज पढ़ेगा, शाम को पूजा करेगा, है ना, और क्रिश्चियन हुआ तो दोपहर में जीसस जी के पास चला जाएगा। चलिए तब क्या करेगा, <laughs> अब तुम जवाब दो। अब देखो सेक्शन 3 का क्लॉज 2 मैंने बता दिया कि एसटीज को के ऊपर भी हिंदू लॉ अप्लाई किया जा सकता है नोटिफिकेशन जारी करके। अब बताओ सेक्शन 3 का 2A एक ये नया जुड़ा था, इसका मतलब क्या होता है? This act not apply to renunciants of the UT of Pondicherry. मतलब पौंडीचेरी आपका जो है एक, एक यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, वहां पर जो वहां के रेनॉन्केंट्स हैं उनके ऊपर दिस एक्ट नॉट अप्लाइड, उनके ऊपर Hindu marriage, Hindu minority and guardianship act लागू नहीं होता है। गेटिंग माय पॉइंट? लागू नहीं होता है, दैट्स इट। अब देखिए सेक्शन 3 का ही क्लॉज 3 एक और है दोस्तों, ये बात करता है पर्सन्स की। लक्ष्मी कह रही फुल फॉर्म, इतना तो बोल रहा हूं हिंदू माइनॉरिटी, आज चलो ये आज का आपका हेडिंग भी नहीं रखा है ना, ये भूल गए हैं डालना शायद, लेकिन Hindu minority and guardianship act कहते हैं इसको, ये मैं बता चुका हूं इनिशियल में ही। ओके, जय श्री राम। चलिए अब देखिए दोस्तों, अब मैं एक लास्ट क्लॉज की बात करता हूं। अगर कोई पर्सन, ठीक है, हाँ हाँ बिल्कुल आपका हैप्पी बर्थडे है, अभी मनाएंगे। पर्सन का मतलब होता है कोई भी व्यक्ति, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, कोई भी व्यक्ति not a Hindu by religion, ध्यान से देखिएगा, धर्मतः हिंदू नहीं है अगर कोई भी व्यक्ति, but on such person provisions of Hindu minority and guardianship act applies. कोई भी व्यक्ति धर्म से हिंदू नहीं है, बस उस बेचारे के ऊपर ये जो एक्ट पढ़ रहे हैं ना, Hindu minority and guardianship act, यह लागू हो जाता है, तो क्या वो हिंदू होगा? Yes, he is a Hindu. तो यह एक्ट भी अगर लागू हो जाता है तो वह भी क्या कहलाएगा? हिंदू कहलाएगा। चलिए आगे की बात करते हैं, आगे की बात करते हैं।
सेक्शन चार की शुरुआत करते हैं दोस्तों। अब देखो, जो मैंने आज सेक्शन तीन आपको पढ़ाया है, हालांकि मैंने इसको बेयर एक्ट की लैंग्वेज से भी पढ़ा दिया था, आज मैंने आपको चार्ट फॉर्म से भी पढ़ा दिया है। तो प्लीज स्टूडेंट्स आप लोग नोट कर लीजिएगा, हिंदू मैरिज एक्ट में भी नोट्स बना लीजिएगा, राइट। अब देखिए आगे की बात करते हैं, छोटी छोटी मगर मोटी बातें। इतने देखो बच्चे हैं, है ना, कितनी मौज की जिंदगी है इनकी। आइए, अभी अभी तो खिस नहीं फोड़ रहे हैं, जब पढ़ने की बारी आएगी तो मुंह मुंह बना लेते हैं ये लोग, ये लोग पढ़ाई नहीं करते हैं। जब पढ़ोगे ना तब समझ में आएगा तुमको। सुनो, ये माइनर है, ये लोग माइनर है, सेक्शन चार में डेफिनेशन पोर्शन में आते हैं। माइनर कौन होता है साथियों, ध्यान से देखिएगा। Minor means a person who has not completed the age of 18 years. मतलब अप्राप्त वय का मतलब क्या होता है, जिन्होंने अपनी आयु 18 वर्ष पूरी नहीं की हो, 18 वर्ष की आयु पूरी न की हो, वह माइनर कहलाते हैं। चलिए चार ए के बाद सेक्शन चार में ध्यान से सुन लीजिएगा, फिर से बता देता हूं। सेक्शन चार के अंदर डेफिनेशंस को दिया गया है, इन्हीं डेफिनेशंस में तीन पोर्शंस हैं, ए और फिर उसके बाद आ जाएगा आपका, ऐसा भी चार्ट एक बनाइएगा, बी, फिर इसके बाद आ जाएगा सी। अगर इसमें बात करो, ए के अंदर माइनर की डेफिनेशन दे रखी है, बी के अंदर अगर बात करें दोस्तों गार्डियन की डेफिनेशन दे रखी है, संरक्षकता के बारे में बता रखा है। तो यहां पर लिख दूं गार्डियन, आप लोग भी ऐसा चार्ट बनाइएगा, संरक्षक कह सकते हैं इसको हम लोग। फिर उसके बाद हम जब सी के क्लॉज में जाएंगे दोस्तों, तो हम सी में एक बहुत ही प्यारी डेफिनेशन देखेंगे। गार्डियन के बाद क्या आ जाएगा, नेचुरल गार्डियन, इसको बोलते हैं नैसर्गिक संरक्षक। तो यहां पर फटाफट लिखिएगा नेचुरल गार्डियन, इसको हिंदी में बोलते हैं नैसर्गिक। ये चार्ट बना लीजिएगा, भूलिएगा मत, नैसर्गिक। और यार यहां लिखना थोड़ा सा टफ हो गया है आजकल। हाँ, नैसर्गिक, ठीक है, संरक्षक तो लिखा हुआ ही है। माइनर का मतलब अप्राप्त वय। तो ये था आपका चार्ट, ऐसा चार्ट आपको, ठीक है। अब देखिए आगे की बात। अब सेक्शन चार के क्लॉज बी को बहुत अच्छे से कनेक्ट करते आपको मैं पढ़ाऊंगा, ध्यान से ध्यान ध्यान से देखिएगा ना। हाँ नमस्ते नवीन। गार्डियन का मतलब होता है संरक्षकता, पर्सन हैविंग केयर ऑफ। ध्यान से देखिएगा, एक एक लाइन बता रहा हूं। पर्सन हैविंग केयर ऑफ, ऐसा कोई व्यक्ति जो देख रेख करता है किसकी, अप्राप्तवयता की, माइनर की देख रेख करता है दोस्तों। माइनर की देखरेख कैसे करेगा? सिर्फ माइनर को ही पूछेगा तू कैसा है? नहीं, माइनर को तो उसके शरीर की देखभाल तो करेगा ही कि बाबू तुझे बुखार तो नहीं आ रहा है, तेरी तबीयत तो ठीक है, तू भूखा तो नहीं है, लेकिन उसकी जो संपत्ति होगी दोस्तों उसका भी ये देखरेख करेगा।
मतलब यह जो माइनर का गार्डियन होता है वह वह व्यक्ति होता है जो माइनर के शरीर की तो देखभाल करता ही करता है, माइनर के पर्सन की। यहां लिखा होगा बेयर एक्ट में माइनर पर्स, माइनर्स पर्सन, मतलब माइनर के शरीर का देखभाल, या माइनर्स प्रॉपर्टी, माइनर की संपत्ति का भी वो देखभाल करता है, या फिर दोनों का करता है। पहला तो पर्सन, दूसरा उसकी प्रॉपर्टी की देखभाल, तीसरा पर्सन या फिर प्रॉपर्टी बोथ, दोनों की देखभाल वो करता हो, शरीर या संपत्ति दोनों, तो वो क्या कहलाएंगे? दे आर कॉल्ड गार्डियन। बोलो आया क्या समझ में? अब देखो आगे की बात, गार्डियन इंक्लूड्स, इसके आगे डेफिनेशन कम नहीं हुई, आप प्लस लिखो। ये गार्डियन तो होते हैं, बट गार्डियन और कौन-कौन से होते हैं? मतलब गार्डियन इंक्लूड्स, संरक्षक में सम्मिलित हैं, टाइप्स ऑफ गार्डियन कह सकते हैं। तो संरक्षक में, में सम्मिलित हैं कौन-कौन से लोग सम्मिलित हैं? देखिए दोस्तों कौन-कौन से लोग सम्मिलित हैं। पहला देखिए नेट-, नेचुरल गार्डियन, नैसर्गिक संरक्षक। जो नैसर्गिक संरक्षक होते हैं वो सेक्शन 6 में आते हैं दोस्तों। तो जो नेचुरल गार्डियन होते हैं, नैसर्गिक संरक्षक, वह गार्डियन की डेफिनेशन में आएंगे। नेचुरल का मतलब क्या? हमारे और आपके मम्मी पापा जिनसे हम पैदा हुए हैं, यस और नो, जिनसे हम रोज घर में मिलते हैं, वो हमारे नैसर्गिक संरक्षक कहलाते हैं। नैसर्गिक का मतलब प्राकृतिक, जिनसे हमने जन्म लिया। ये सेक्शन 6 में हम बहुत अच्छे से इसको पढ़ने वाले हैं। तो नेचुरल गार्डियन सेक्शन 6 में दिया गया है और डिफाइंड कहां पे किया गया है? 2 के सी में। अब चलिए 2 के सी में। अब देखिए दोस्तों, ये अच्छे से नहीं लिखा है, यहां लिख देता हूं 2 के सी के अंदर। अब देखिए दूसरा गार्जियन कौन आता है? दूसरा जो गार्जियन होता है by will, appointed by will, ऐसा गार्जियन जो माइनर पेरेंट, देखिए guardian appointed by will of minor's parent, मतलब कुछ माता-पिता ऐसे होते हैं जो वसीयत बना के चले जाते हैं कि मेरे बाद ये इसके माता-पिता कहलाएंगे, तो they are appointed by will, they are appointed by will. तो वो विल, विल के मतलब क्या होता है? वसीयत, मतलब अप्राप्त वय के पिता या माता की विल द्वारा नियुक्त संरक्षक भी गार्डियन कहलाते हैं। इसका कहां पे दिया गया है? सेक्शन 9 में, हम पढ़ेंगे अभी सेक्शन 9। फिर उसके बाद तीसरा जो आता है स्टूडेंट्स, वह आपका है अपॉइंटेड बाय कोर्ट। कभी-कभी कोर्ट भी आपके लिए न्यायालय द्वारा भी संरक्षक नियुक्त किया जाता है। अब उसके बाद देखिए person empowered to act as guardian by court of wards. कई बार कोर्ट ऑफ वार्ड्स के द्वारा भी क्या होता है? अपॉइंट होता है। एम्पावर्ड उसको क्या किया गया है? प्रतिपाल्य अधिकरण द्वारा संरक्षक की हैसियत में कार्य करने के लिए सशक्त व्यक्ति, मतलब a person who is empowered to act as guardian, किसके द्वारा? कोर्ट ऑफ वार्ड के द्वारा, तो वह भी गार्डियन कहलाएगा।
अब देखिए, अच्छा कोई बात नहीं, बट बहुत बढ़िया लिखा है आपने जो भी लिखा है। यहां बहुत सारे लोग आ गए हैं, पढ़ाने दो यार, ऐसा लगता है। चलिए, गार्डियन का मतलब क्या होता है? Guardian includes, please, guardian includes natural guardian, guardian appointed by will, appointed by court, court of ward. याद रह जाएगा, natural guardian, guardian appointed by will, by court, by ward, ठीक है, वार्ड वर्ड याद रखिएगा, कोर्ट ऑफ वार्ड। अब देखिए सी में क्या होता है, नेचुरल गार्डियन का मतलब क्या है, जो यहां पर सेक्शन सिक्स में दिया रहेगा वही लिख रहा है। It means any of the guardians mentioned in section six, जो गार्डियन सेक्शन सिक्स में मेंशन्ड है वही नेचुरल गार्डियन में आएंगे, राइट? यस और नो, जल्दी बताइएगा। अब चलिए आगे की तरफ चलते हैं। प्लीज मेंशन टाइम, आठ साढ़े आठ के बीच में आता हूं यार। चलो सेक्शन पांच की बात करते हैं। अभी जो भी आपको क्वेश्चन होगा ना दोस्तों, आप सिर्फ इसी से इस इसके कॉन्सेप्ट से रिलेटेड आप पूछा करें। आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करता हूं, रीजन इज दैट ये फ्लो टूट जाता है, एक फ्लो मेरा चलने दीजिए। सिर्फ आपको अगर फैक्ट से संबंधित कोई दिक्कत है तो आप वो पूछा करिए, वरना क्या होता है मेरा फ्लो टूटता है। तो आप सभी को, आप सभी को आपके बाबू की कसम दिला दूं क्या, तो प्लीज आप लोग नहीं डिस्टर्ब करेंगे, थम्स अप करें एक बार और मुझे मेरी गाड़ी को एक एक स्पीड में चलने दे। जब आपको क्वेश्चन इससे संबंधित है तो पूछिएगा, वरना लास्ट के पांच मिनट में आपको दूंगा एक्स्ट्रा टॉक के लिए, राइट, ये मैं प्रॉमिस करता हूं। अब देखिए सेक्शन फाइव की बात करते हैं। एक से लेकर चार सेक्शंस तक मैंने आपको पूरा बेंच करा दिया है तेरह में से। अब सेक्शन पांच क्या कहता है, ओवरराइडिंग इफेक्ट। इसका मतलब होता है अध्यारोही प्रभाव। अध्यारोही प्रभाव सेम वही है जो मैंने हिंदू मैरिज एक्ट में पढ़ाया था। चलिए देखते हैं, हिंदू हिंदू मैरिज एक्ट लिखा है ना उन्नीस सौ पचपन। अब इसकी जगह आप लिख दीजिए Hindu minority and guardianship act उन्नीस सौ छप्पन, बस, जय श्री राम। तो Hindu minority and guardianship act उन्नीस सौ छप्पन के पहले, बिफोर, बिफोर का मतलब क्या हो गया, पहले, अगर कोई भी कोई भी टेक्स्ट, रूल, इंटरप्रिटेशन मतलब निर्वचन किया गया है किसका, हिंदू लॉ का, किसी भी कस्टम मतलब किसी भी रूढ़ी का या किसी भी प्रथा का, तो क्या होगा, शैल सीज। वापस से बोल देता हूं, Hindu minority and guardianship act उन्नीस सौ छप्पन के पहले का अगर कोई भी हिंदू लॉ का टेक्स्ट है, रूल है, इंटरप्रिटेशन है माइनॉरिटी और गार्डियनशिप के रेस्पेक्ट में, कस्टम से संबंधित कोई चीज है, यूसेस है, तो वो बोला जाएगा भाई साहब अब वो सीज हो जाएगी। क्यों? क्योंकि हमारा अपना खुद का एक नया एक्ट प्रारंभ हो गया है।
और दूसरी बात, अगर कोई एनी अदर लॉ है किसी अन्य कानून में भी, इस 1956 के कानून से पहले अगर कोई एनी अदर लॉ है और वह कानून इस एक्ट के साथ, इस एक्ट के साथ इनकंसिस्टेंट है, असंगत है, मतलब 1956, ऐसे समझा करो, 1956 यहां लिख दीजिए, इसके पहले बिफोर, इसके पहले कोई भी टेक्स्ट है, कोई भी रूल है, कोई भी इंटरप्रिटेशन है हिंदू लॉ का, या फिर कोई भी एनी अदर लॉ है, क्या कह रहा हूं, कोई भी एनी अदर लॉ है जो कि इसके साथ असंगत है, इनकंसिस्टेंट है, तो ये सारे के सारे, ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे, शैल सीज। बोलो समझ में आया क्या? क्लियर सभी को? क्लियर? थम्स अप करें। हाँ, कि 1956 hindu minority and guardianship act के पहले का कोई भी कानून होगा, अगर वो हमारे प्रेजेंट वाले एक्ट के साथ इनकंसिस्टेंट है तो भैया सीज हो गया, चल आगे बढ़। कोई भी रूल टैक्स इंटरप्रिटेशन है तो वो भी ऐसे ही हो जाएगा। हाँ, अब देखिए आगे की तरफ मूव ऑन करते हैं। दूसरा प्रश्न देखिएगा, सेक्शन 6 की बात करते हैं, नेचुरल गार्डियन, नैसर्गिक संरक्षक। एग्जाम में मेंस पर्पस से यहीं से सवाल आएगा, इसको करिएगा, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। देखो जो बता देता हूं ना वो छपता है, याद रखना मेरी बात। ये आपका प्रश्न प्री प्लस मेंस दोनों में आएगा इस बार, ध्यान से देखिएगा। अगर नेचुरल गार्डियन का, गार्डियन का क्वेश्चन आएगा तो नेचुरल गार्डियन का आएगा। नेचुरल गार्डियन जो होता है नैसर्गिक संरक्षक, किसका? ऑफ माइनर्स। कौन होगा जी? माइनर के पर्सन मतलब शरीर या माइनर की संपत्ति प्रॉपर्टी, शैल बी, शैल बी, फिर लिख रहा है बॉय और अनमैरिड गर्ल, लेकिन इसके नीचे नहीं दिया है, इसके नीचे ये दिया है फादर। अब यहीं रुक जाते हैं, इस, इस चार्ट को समझते हैं क्या कह रहा है। बताया तो है कामिनी, एक बार वापस जाके देख लीजिएगा, दो बार बताया, हिंदू मैरिज एक्ट में भी बताया, यहां पे भी बताया है। यस लीगल, राम राम। ध्यान से देखो मैं क्या कह रहा हूं। सेक्शन 6 में क्या कह रहा है, नेचुरल गार्डियन कौन होगा, नैसर्गिक संरक्षक कौन होगा माइनर का? तो natural guardian of minors persons और प्रॉपर्टी शैल बी बॉय और अनमैरिड गर्ल के केस में अगर कोई लड़का है या अविवाहित लड़की है तो उसका गार्डियन कौन होगा? उसका गार्डियन उसके पापा होंगे। वापस बोलता हूं, अगर कोई माइनर पर्सन या माइनर की प्रॉपर्टी है और वो माइनर जो है वो लड़का है या वो लड़की है अविवाहित है, तो उसका गार्डियन कौन होगा? उसके पिताजी होंगे। वही बात तो यहां लिखी है, फादर एंड फादर होंगे।
रोज आप लोग कहते हैं क्लास कब स्टार्ट हुई है, बहुत बढ़िया। चलिए, तो नेचुरल गार्डियन वापस बोल देता हूं, क्लास को वापस सुनिएगा, यहीं से प्रश्न, ये सुप्रीम कोर्ट का लैंडमार्क जजमेंट भी बताऊंगा। तो अगर किसी माइनर की बात करें दोस्तों, तो माइनर के पर्सन और प्रॉपर्टी की देखभाल करने के लिए, और वह माइनर कौन है, वह माइनर या तो लड़का है, बॉय है, या फिर वो माइनर लड़की है, तो इन दोनों सिचुएशन में इसका गार्डियन कौन होगा, इसके पिताजी होंगे। एंड आफ्टर हिम मदर, और पिताजी के बाद किसी की बारी आती है तो कौन कौन होगा, वो होंगे उनकी माताजी। Getting my point, yes और नो? अब आगे की बात चलते हैं। इफ चाइल्ड इज, एक बात और ध्यान रखिएगा, if child is less than five years of age, अगर अप्राप्त हुए पांच वर्ष से छोटा है तो उसकी अभिरक्षा, उसकी कस्टडी जिसको बोलते हैं अभिरक्षा, किसको दी जाएगी दोस्तों? उसकी कस्टडी मदर को, मतलब माता को दी जाएगी। हमेशा याद रखना, क्योंकि पांच साल का बच्चा दूध पीता है, मदर केयर की जरूरत है, मदर के लैब की जरूरत है, गोद में खेलेगा, तो उसको पिताजी वो प्यार नहीं दे सकते, ऐसा माना जाता है, सुप्रीम कोर्ट की बात है। तो ये कह सकते हैं पांच साल से छोटे बच्चे का गार्डियन की प्राथमिकता माता को दी जाती है। ये एक्सेप्शनल सिचुएशन है, लेकिन इन जनरल, इन जनरल अगर कोई लड़का है या अनमैरिड गर्ल है तो उस केस में फादर जो होंगे प्रायोरिटी के बेस पर उसके गार्डियन कहलाएंगे, और फादर के बाद उनकी माता जो होगी वह उनकी गार्डियन कहलाएगी। बधाई हो। लेकिन अब अगला पॉइंट देखते हैं दोस्तों, अगर यहां पर जो माइनर है वह लड़का तो है और लड़की तो है, लेकिन दोनों के दोनों बॉय और अनमैरिड गर्ल, यही वाले इलेजिटिमेट है दोस्तों, इलेजिटिमेट है। तो इलेजिटिमेसी का जब भी मामला आता है तो वहां पर फादर की जगह कौन ले लेता है, मदर ले लेती है। तो इलेजिटिमेट चाइल्ड के केस में कौन प्रायोरिटी के बेस पर गार्डियन होगा? पिताजी नहीं होंगे, प्राथमिकता पिताजी की हटा दी जाती है। अब इस सिचुएशन में माता जो होती है उनको प्राथमिकता दी गई है दोस्तों, एंड आफ्टर हर, और माता के बाद जो पिता होते हैं उनको प्राथमिकता दी जाती है। उसी के बाद अगर यही अनमैरिड गर्ल की शादी हो जाती है और ये विवाह होके अपने घर चली जाती हैं, अपने घर, बड़ा गजब बोल रहा हूं, मतलब इनके दो दो घर होते हैं दोस्तों, ऐसे समझा करो, एक तो पिताजी का घर, एक दूसरे और पिताजी बनते हैं जो जो इनके हस्बैंड के पापा कहलाते हैं। तो अगर ये अनमैरिड की जगह मैरिड गर्ल हो जाए, मतलब यह एक विवाहित पुत्री हो जाए, तो इनका गार्डियन कौन होगा?
विवाहित पुत्री के केस में जो इनका गार्डियन होगा दोस्तों वह इनके पति परमेश्वर होंगे। बोलो आया क्या समझ में? ना तो माता रहेगी ना तो पिता रहेंगे, अब पत्नी इनका देखभाल करेगी। यही प्रश्न कम से कम 10 बार प्री में पूछा हुआ है। आप सभी को मैं बताना चाहूंगा और मुझे बताने में बड़ा हर्ष है, खुशी है दोस्तों कि आपको मैंने ये सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी यूट्यूब पर करा रखे हैं। तो आपके पास, हाँ, आप इस लेक्चर को देखने के बाद इसके एमसीक्यू को भी लगा सकते हैं, मैंने कराया हुआ है यूट्यूब पर ही, ठीक है, आप चेक करिएगा। अब चलते हैं आगे की बात। एक केस आया था दोस्तों, देखो एक वर्ड मैंने रेड किया हुआ है, आफ्टर हिम का मतलब क्या होता है। बहुत अच्छी बात बोली मैंने। पुत्री का मतलब क्या है? पुत्री मतलब बेटी, आपकी जो बेटी होगी या बेटा, बेटा का बेटी, पुत्र पुत्री। कुछ अलग पूछ रहे थे क्या? लीगल एंड क्रिमिनल एडवाइस। अच्छा सुनो मेरी बात, आफ्टर हिम का मतलब क्या है कि मतलब पहले पिताजी होंगे और पिताजी के बाद माताजी। तो इसका एक बात बोला गया, गीता हरिहरन वर्सेस आरबीआई का एक केस आया 1999 में, 1999 में। गीता हरिहरन के केस में बोला गया आफ्टर हिम का मतलब ये कभी नहीं लगाया जाएगा कि पिता की मृत्यु के बाद माता गार्डियन होगी। मृत्यु की जगह इसको यूं समझिए कि in the absence of father mother will be the guardian. Cease का मतलब होता है जो चीज, अ, एग्जिस्ट नहीं करेगी, खत्म हो जाएगी, राइट। अब देखिए, the Supreme Court held that after in section 6A cannot be interpreted to mean after the life of father. मतलब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बाद का अर्थ पिता के जीवन के बाद से नहीं लगाया जा सकता है। The word after has the meaning in absence of, मतलब के बाद शब्द का अर्थ है अनुपस्थिति में, मतलब पिता की अनुपस्थिति में कौन होंगे? फादर होंगे। माफ कीजिएगा, फादर की अनुपस्थिति में कौन होंगे? मदर होगी। और वहीं पर दूसरा पॉइंट भी आया था एक इस वाले केस में, पहले मदर होगी एंड आफ्टर यहां पर भी यूज हुआ, तो यहां पर भी आफ्टर का मतलब मदर की एब्सेंस में कौन होगा? फादर होंगे। गेटिंग माय पॉइंट? यही प्रश्न आपके, अ, स-, इसके अंदर प्री के अंदर पूछा गया था कि किस केस में ये आफ्टर का मीनिंग बताया गया, Geeta Hariharan versus Reserve Bank of India में बताया गया था। आगे की बात देखिए, if the father is absent, इसका मतलब क्या हुआ, अगर पिताजी एब्सेंट है और is wholly indifferent to the affairs of the minor, then the mother will become the natural guardian of the minor. Getting my point?
यदि पिता अनुपस्थित है या अवयस्क के मामले में पूरी तरह से उदासीन है तो माता अवयस्क की नैसर्गिक संरक्षक बन जाएगी। पिताजी एब्सेंट है, माताजी आ जाएंगे नेचुरल गार्डियन में, ओके। लेकिन पिता और माता की डेफिनेशन में सौतेले पिता या माता को कभी भी शामिल नहीं किया जा सकता है। मतलब step father and step mother will not be included in the definition of father and mother, they can not be called as father और मदर, ये भी याद रखिएगा। अब सेक्शन 6 के अंदर ही दोस्तों, जैसे जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं, रिमूवल और डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ नेचुरल गार्डियन। नैसर्गिक, क्या कह रहा हूं, नैसर्गिक जो संरक्षक होते हैं उनके अनर अनर्हताएं, ठीक है, उनकी डिस्क्वालिफिकेशंस क्या है जरा चेक करते हैं। या कब कब नेचुरल गार्डियन को, नैसर्गिक संरक्षक को हटाया जा सकता है। अगर जो गार्डियन बना था भाई साहब वो हिंदू से मुस्लिम बन गया तो भगाओ उसको। हिंदू नहीं रह गया, अगर कोई भी व्यक्ति सीज टू बी हिंदू हो जाए, एग्जाम्पल धर्म परिवर्तन, एपोस्टेसी, अगर किसी ने एपोस्टेसी कर लिया है, ठीक है, तो एपोस्टेसी के केस में, धर्म परिवर्तन केस में वह नेचुरल गार्डियन अपनी guardianship को खो देगा। दूसरी बात, अगर उस व्यक्ति ने क्या कर लिया, पहले पॉइंट के बाद दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट ये कहता है completely and finally renounce the world, मतलब उसने त्याग दिया हो संसार को, क्या कर दिया है उसने, संसार को त्याग दिया हो। अगर उसने संसार को त्याग दिया है दोस्तों तो वह भी क्या कहलाएगा, वह भी नेचुरल गार्डियन की डेफिनेशन में नहीं आएगा। गेटिंग माय पॉइंट? मतलब कब कब आप नेचुरल गार्डियन नहीं बनेंगे। पहला, अगर आपने अपना धर्म बदल लिया तो आप एक बात बताओ, संरक्षक, तुम खुद के संरक्षक नहीं हो, तुमने खुद ने अपना धर्म बदल लिया, कहने का मतलब तुम खुद के ऊपर ही अभी कंप्लीटली श्योर नहीं हो कि तुम अपने आप को कैसे रक्षा करो, तो तुम तुम खुद अगर हिंदू नहीं रह गए तो तुमने धर्म परिवर्तन कर लिया, तुम नेचुरल गार्डियन नहीं होगे। दूसरा, आपने संसार ही त्याग दिया, मोह माया त्याग दिया, तो वह भी क्या होगा, वह भी हिंदू नहीं होगा। एग्जाम्पल इसका लिखा है बिकमिंग हर्मिट, वनप्रस्थ कहते हैं दोस्तों इसको, वनप्रस्थ कहते हैं इसको। और दूसरे सिचुएशंस में स्टूडेंट एसेटिक कहते हैं, कोई यति या सन्यासी हो गया है तो इनको भी कहते हैं they are completely renounce the world. और इस केस में इनको बोला जाता है they are going to be on civil death, मतलब इन्होंने एक तरह से अपनी सिविल मृत्यु भी कर ली है।
Getting my point, yes और नो? तो इस सिचुएशन में अगर किसी ने वनप्रस्थ हो गया हो, हर्मित हो गया हो, यति या संन्यासी हो गया हो और उसने इस तरह से संसार त्याग दिया हो, तो वह नेचुरल गार्डियन नहीं रहेगा। दूसरा के बाद तीसरा पॉइंट पे आइए। अगर कोई माइनॉरिटी है, सेक्शन 10 में हम अभी माइनॉरिटी के बारे में पढ़ेंगे। अगर कोई माइनर है दोस्तों, कोई बच्चा है, एक बच्चा क्या दूसरे का गार्जियन बन जाएगा क्या? सेक्शन 10 कहता है नहीं, एक माइनर किसी भी शर्त पर दूसरे माइनर का गार्डियन नहीं बन सकता, खुद का तो पहले संभाल ले। तीसरे के बाद चौथी बात, अगेंस्ट माइनर्स वेलफेयर, सेक्शन 13 यह कहता है कि हमेशा आप लोग माइनर के पैरामाउंट कंसीडरेशन के लिए व-, काम करेंगे, मतलब अप्राप्त वय के भले, बच्चे के भले के लिए काम करेंगे, upliftment of the children, for the welfare of the children. लेकिन आप जो गार्डियन अपॉइंट हुए हो, आप तो माइनर के वेलफेयर, कल्याण के खिलाफ काम कर रहे हो। तो अगर आप सेक्शन 13 में, अ, बच्चे का ख्याल नहीं रख रहे हो, इवन आप उसके अगेंस्ट में काम कर रहे हो, तो भी आपको गार्डियनशिप से हटाया जाएगा, यू विल बी रिमूव्ड। वनप्रस्थ, यति और सन्यासी वो होते हैं जो अपनी मोह माया को त्याग कर अपनी अलग ही दुनिया जीवित रहते हैं, वो परिवार परिवार को छोड़ देते हैं। जैसे हिमालय पर्वत पर नहीं देखा है, ऐसे साधु संत बन जाते हैं। तो बताओ अब साधु संत बन जाएंगे तो माइनर की देखभाल कैसे करेंगे? समझे बात को? हाँ, अभी सेक्शन 12 को मुस्कान अरोड़ा हम डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद समझेंगे, राइट। अब देखिए आगे की बात करते हैं। अब देखिए इसी के साथ जैसा कि मैंने सेक्शन 6 को पढ़ाया, तो देखिएगा सेक्शन 6 के साथ लिख दो रीड विथ सेक्शन 10 एंड 13, 10 और 13 को साथ में ही मैं इसके पढ़ाता हूं हमेशा। देखिए सेक्शन 10 क्या कहता है, minor shall be incompetent to act as guardian of the property of any minor. जो माइनर होता है दोस्तों वह इनकॉम्पिटेंट होगा, अयोग्य होगा to act as a guardian of the property of any other minor. एक माइनर दूसरे की माइनर की प्रॉपर्टी के लिए गार्डियन के रूप में काम नहीं कर सकता। इसके लिए एक अपवाद भी है दोस्तों, सेक्शन 10 का एक अपवाद है, उसकी बात हम करते हैं। क्या एक, एक बच्चा, एक माइनर भी गार्डियन बन सकता है? Yes, in case of joint family property. अगर आपकी जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी है तो उस जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी के केस में even a minor may be a कर्ता, एक माइनर भी कर्ता बन सकता है। और जब माइनर कर्ता बन जाता है and there is no prohibition in Hindu law against it, तो बिल्कुल वह माइनर भी एक बार गार्डियन बन सकता है। इसको एक लाइन में याद कर लो कि क्या माइनर भी कभी गार्डियन बन सकता है, तो अपवाद के रूप में याद रखना है, जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी के केस में एक माइनर भी कर्ता के फॉर्म में, अ, संरक्षक बन सकता है।
संयुक्त परिवार में अवयस्क भी कर्ता हो सकता है और हिंदू विधि में इसके विरुद्ध कोई निषेध नहीं है। चलिए अब बात करते हैं सेक्शन 13 की, माइनर्स वेलफेयर। माइनर्स वेलफेयर मतलब बच्चे का कल्याण। तो welfare of minor to be a paramount consideration, मतलब क्या हुआ, अप्राप्त वय का कल्याण सर्वोपरि होगा। मतलब वाइल अपॉइंटिंग गार्जियन, ध्यान से देखिएगा, जब कभी भी आप गार्डियन को अपॉइंट करते हैं तो आपको यही ध्यान रखना है कि जो माइनर है उसका कल्याण होना चाहिए। कभी भी माइनर के अपॉइंटमेंट के टाइम ऐसा दिखता है कि यह गार्डियन के वेलफेयर के अगेंस्ट है तो वह उसको रिमूव कर दिया जाएगा। तो हमेशा याद रखना सेक्शन 13 क्या कहता है, बार बार प्री में पूछा जाता है, minors welfare shall be paramount consideration. Hindi में अप्राप्त का कल्याण सर्वोपरि होगा। दैट्स इट। अब देखिए आगे की बात करते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट केस है जीजाबाई वर्सेस पठान खान का, देखते रहिएगा 1971 का। ठीक है जी। अब देखिए प्लीज वेट, अगर दो भाई हैं, एक, दो, एक का एज 10 और एक का एज 17 है, ठीक है, तो बड़ा भाई छोटे भाई का गार्डियन बन सकता है ना? कैसे बन जाएगा? एक माइनर दूसरे का गार्डियन कैसे बन जाएगा लक्ष्मी? दोनों का गार्डियन अपॉइंटमेंट किया जाएगा, राइट। आगे चलते हैं। अब देखिए आगे की बात, एक केस आया था जीजाबाई वर्सेस पठान खान 1971 सुप्रीम कोर्ट। ध्यान से देखिएगा, अपवाद के फॉर्म में आप याद कर सकते हैं जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी केस में, इन जनरल नहीं आंसर आपका आएगा। आगे देखिए जीजाबाई वर्सेस पठान खान 1971 में क्या कहा गया था। In Supreme Court held that where a mother is living separately from the father for over 20 years, अगर कोई माताजी हैं जो अपने पिताजी से अलग रह रही हैं 20 सालों से, लेकिन वह महिला अपने पुत्री का पूरा देखभाल कर रही है, मतलब managing the affairs of her daughter was under her care and protection will be regarded as her natural guardian. भले ही वो अलग रह रही तो क्या हुआ, वह अपने पुत्री का, अपने बेटी का, डॉटर का केयर प्रोटेक्शन पूरा कर रही है, पैसे दे रही है, पढ़ा रही है, लिखा रही है, तो वह नेचुरल गार्डियन कहलाएगी क्या? सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में कहा बिल्कुल वह कहलाएगी। In such a case the father would not be considered as alive. ये इस ऐसे सिचुएशंस में क्या कहा जाता है, अब मान लीजिए महिला वो 20 सालों से अलग रह रही है, तो 7 या उससे ज्यादा साल से अलग रह रहे हैं, तो ये मान लेते हैं कि इसके, इसका पति मर गया है, तो यही माना जाएगा कि पिताजी मर गए हैं और नेचुरल गार्डियन इनका माताजी है। अब देखिए the mother alone would be entitled to exercise the rights of natural guardian with respect to her person and property. तो माइनर को ही नेचुरल गार्डियन माना जाएगा इस केस में। अब देखिए एक और केस आया था दोस्तों नारायण वर्सेस संपूर्णा 1968। हम्म, ध्यान से देखिए, नारायण वर्सेस संपूर्णा 1968 में क्या बोला गया था? Where a father fails to discharge the responsibilities of a guardian or is guilty of negligence or becoming becomes disabled. कहने का मतलब जहां एक पिता अभिभावक की जिम्मेदारियों का निर्वहन करने में विफल रह जाता है, फादर इन जनरल गार्डियन होते हैं, लेकिन फादर फेल हो जाए अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल करने में, या फिर मैं कहूं या लापरवाही का दोषी होता है, वो नेग्लिजेंसी कर रहा है, या वो विकलांग डिसेबल हो गया है कि वो खुद की दे-, देखभाल नहीं कर सकता, बच्चों की क्या करेगा, तो, अ, न्यायालय द्वारा किसी भी घोषणा के बावजूद मां को संरक्षण का हर अधिकार प्राप्त होता है। तो माता को, ये देखो कुछ एक्सेप्शनल सिचुएशंस हैं, इन जनरल पिताजी को guardianship मिलती है, लेकिन क्वेश्चन ये है कब कब पिताजी जिंदा है, हैं अवेलेबल, फिर भी माता को guardianship मिल जाती है, तो इन इन केसेस में मिल जाती है। आगे की बात, अब एक और प्रश्न है दोस्तों, अगर एक विधवा द्वारा पुनर्विवाह का कर लिया जाए, कोई विडो थी, उसके बच्चे थे, अब उस विडो ने क्या कर लिया, वापस से शादी कर ली, तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा? तो देखिए, a Hindu widow does not by her remarriage lose her preferential right of guardianship over her minor children by the deceased husband whether such marriage is permitted by custom or not. तो भैया विधवा ने अगर कोई दूसरी शादी कर ली है तो इसका guardianship Act पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, उसके guardianship के राइट्स जो है, प्रेफरेंशियल राइट है, वो ऑलवेज मेंटेनेबल रहेंगे, चाहे एक्ट वो शादी अलाउ करे चाहे नहीं कराए, शादी का मैटर है, guardianship में कहां घुस रहे हो। तो शादी करने से विधवा के कोई भी guardianship पे प्रभाव नहीं पड़ेगा। The right of natural guardianship of mother is absolute after the father. बिल्कुल मदर का जो guardianship का राइट है वो कंप्लीट रहेगा, एब्सोल्यूट रहेगा। एक और केस भर भर के केस लाया हूं ना, एक और केस भगवती बाई वर्सेस यादव कृष्णा 1969 का केस था, 68 के बाद। Yes, good morning Raunak. Where a natural guardian has been wrongly deprived of the cust-, uh, deprived of the custody of his or her child, the same could be restored through the writ of habeas corpus. बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली है इसने। आर्टिकल 32 भी आ गया, देख लो दोस्तों। हैबियस कॉर्पस रिट के द्वारा भी क्या इसका यूज किया जा सकता है? तो जहां एक नैसर्गिक संरक्षकता को उसके बच्चे की अभिरक्षा से गलत तरीके से वंचित किया गया है, गलत तरीके से उसको बच्चे की कस्टडी को छीन लिया गया है, उसे बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट, हैबियस कॉर्पस रिट के माध्यम से पुनर्स्थापित किया जा सकता है। बिल्कुल, अगर आप किसी के बच्चे को छीनोगे तो वो क्या करेगा, हैबियस कॉर्पस रिट फाइल करेगा।
हेबियस कॉर्पस रिट और कहां लगता है? अगर लड़का लड़की भाग जाते हैं, शादी के, शादी कर लेते हैं, तो उनके पिताजी, लड़की के जो पिताजी होंगे वो कहते हैं कि हमारी बेटी है जो मासूम है, उसको किडनैप कर लिया गया, उसको डिटेन करके रखा गया इलीगल तरीके से, भले ही वो एक साथ भागे हों रजामंदी से। पिता हमेशा यही कहता है, लड़की के पिता। तो जब वो लड़की का बाप जो होता है वो, वो कौन सा रिट फाइल करता है? हेबियस कॉर्पस रिट। फिर पुलिस क्या करती है, ऑर्डर, कोर्ट ऑर्डर करती है कि जाइए इन, इन बच्चे को ढूंढ के लाइए, इनकी बच्ची को। पुलिस फिर ढूंढती है, फिर लड़की को ढूंढ के लाती है और लड़के को प्रेजेंट करती है इसी हेबियस कॉर्पस रिट में। फिर क्या होता है दोस्तों, फिर दोनों को बुलाया जाता है कोर्ट में। तब जज साहब कहते हैं कि कॉर्पस को प्रस्तुत किया जाए। कॉर्पस का मतलब जो गवाह बनेगा, जो कहेगा कि हाँ मुझे गलत तरीके से भगाया गया था मेरी इच्छा के खिलाफ। तो कॉर्पस का मतलब गवाह, उस व्यक्ति जो गवाह बनेगा, जो कॉर्पस का मतलब होता है बॉडी, वो लड़की की बॉडी को प्रेजेंट की जाए जो गवाही देगी। तो जैसे ही बोलते हैं जज साहब कॉर्पस को प्रस्तुत किया जाए, लड़की आती है, लड़की ऐसे खड़ी रहती है, लड़का बेचारा ऐसे टेंशन में रहता है कि मेरा क्या होगा। तब उसके पहले क्या होता है, उसके पहले वो जो पिताजी होते हैं वो लड़की को समझा देते हैं, अगर नहीं मानी तो मैं तुमसे पूरी जिंदगी बात नहीं करूंगा, मैं जीते जी मर जाऊंगा, मैं फांसी खा लूंगा। तो लड़की भी क्या उनके बहकावे में आ जाती है। फिर लड़की आके बयान दे देती है कि मैं इस लड़के को नहीं जानती हूं, इसने मुझे भगा के ले गया था मेरी इच्छा के खिलाफ। लो जी, अब क्या होगा, अब उसके ऊपर रेप के भी चार्जेस लग गए, बहुत सारी चीजें हो जाती हैं और बच्चा वो फंस जाता है लड़का। अब ये, अब लड़का फंस गया, अब लड़का जाएगा जेल और लड़की रहेगी पिताजी के साथ। चलिए कहानी खत्म। यही होता है हेबियस कॉर्पस रिट और इसका यूटिलाइजेशन ऐसे ही किया जा रहा है प्रेजेंट सिनेरियो में। ये मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस था हाई कोर्ट के अंदर, वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, राइट। ऐसे मैं जब, जब मैं हाई कोर्ट में प्रैक्टिसिंग में था अभी, तो ऐसे डेली बेस पर लगभग मैं कह रहा हूं दो केसेस में देखता था। तो इसी हिसाब से लड़का फंसता है। तो जो मेरा लेक्चर देख रहा हो ना, वो थोड़ा सा लड़की मुकर जाती है 99%। आगे चलते हैं, फिर भी 1% नहीं मुकरती है तो बच जाते हैं, लेकिन हम लोग उन्हीं अपवादों को देखकर हीरो बन जाते हैं कि नहीं मुकरेगी <laughs> लेकिन मुकरेगी। चलो आगे की बात करते हैं। एक और केस है, के एस मोहन वर्सेस संध्या मोहन 1993 का केस। इसमें क्या कहा गया था, custody of a child below the age of 5 year should be given to its mother. बिल्कुल वही बात इसने बोली, 5 साल से छोटे का बच्चा है कस्टडी मदर को दीजिए, एंड एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में ही फादर को कस्टडी दी जाएगी, अन्यथा हमेशा पहला राइट पिताजी के पास होगा। ठीक, एक अब आइए सेक्शन 6 के बाद सेक्शन 7 की बात करते हैं, natural guardians of adopted son. Sir not clear, कौन सी चीज क्लियर नहीं बताइए, अभी क्लियर करता हूं। हम्म, उषा वापस बताएं अपना क्वेश्चन। यस, नेचुरल गार्डियन कौन होता है अडॉप्टेड सन का? अब देखो, एक बच्चा है, एक लड़का लड़की है मान लीजिए, उसके माता पिता नेचुरल गार्डियन है। अब वो क्या करते हैं, बाय विल के माध्यम से या किसी भी माध्यम से वो लिखित में कह देते हैं कि मेरे बाद अब गार्डियन ये होंगे, ये माता पिता होंगे। हम नेचुरल गार्डियन है तो क्या हुआ, हम अपने बच्चे को आ, क्या करते हैं, अडॉप्ट करवा देते हैं किसी और को, ठीक है। तो कहने का मतलब नेचुरल गार्डियन जो असली माता पिता है of adopted minor son passes from natural parent to adoptive parent. मान लीजिए ए और बी ये वास्तविक माता पिता हैं, लेकिन सी और डी ने क्या कर लिया, इस बच्चे को अपना लिया। तो यहां पर ये नेचुरल गार्डियन हो गए, ये एडॉप्टेड गार्डियन हो गए। तो जो नेचुरल गार्डियन के सारे के सारे राइट, सारे के सारे राइट पास हो जाएंगे किसके पास, एडॉप्टेड गार्डियन के पास। फिर एडॉप्टेड माइनर सन, जो माइनर सन है वो एडॉप्टेड माइनर सन कहलाएगा। एडॉप्टेड माइनर सन के केस में अगर गार्डियन, अब मान लीजिए बच्चा एडॉप्ट हो गया तो वो क्या कहलाएगा, एडॉप्टेड माइनर सन, और उसके मम्मी पापा एडॉप्टेड फादर, पिता एडॉप्टेड फादर, माता एडॉप्टेड मदर। अब ये नेचुरल मदर थोड़ी कहलाएंगे जो अब आए हैं नए नए, तो ये नए नए माता पिता है। तो एडॉप्टेड माइनर सन के जो गार्डियन होंगे वो एडॉप्टिव फादर, और आफ्टर हिम मतलब इन पहला राइट किसके पास होगा, फर्स्ट राइट एडॉप्टिव फादर के पास, वो इसके गार्डियन होंगे। और उनके बाद आफ्टर हिम मदर जो होगी वो भी एडॉप्टिव वाली, वह इसकी गार्डियन कहलाएगी। बोलो समझ में आएगा क्या? के एस मोहन किससे रिलेटेड है सर? सेक्शन सिक्स में लिखिए ना जाके, क्या दिक्कत है। सेक्शन सिक्स के अंदर के एस मोहन का केस आएगा, क्योंकि वहां माइन हमेशा सेक्शन सिक्स क्या कहता है कि प्रायोरिटी किसको दी जाएगी, पिता को, लेकिन पांच साल से छोटा तो उसका अपवाद है, माता को प्रायोरिटी दी जाएगी। अच्छा, वीडियो क्लियर नहीं है, वीडियो क्लियर है आप एचडी में तो जाइए। अब देखिए आगे की बात, सेक्शन एट क्या कहता है स्टूडेंट्स, इसके अंदर दो कैटेगरी बनाई गई है, पावर ऑफ नेचुरल गार्डियन और रेस्ट्रिक्शंस। मतलब सेक्शन एट के अंदर दो बातें बोली गई हैं, दो चीजें आप हमेशा याद रखेंगे। एक तो नैसर्गिक संरक्षक की शक्तियां क्या-क्या दी गई हैं, दूसरा इनके रेस्ट्रिक्शंस भी क्या-क्या हैं, जिनको हिंदी में बोलते हैं निर्बंधन। क्या बोलते हैं? निर्बंधन। मतलब नेचुरल गार्जियन जो असली माता पिता हैं उनके कुछ शक्तियां भी हैं क्या? यस, बहुत ज्यादा शक्तियां हैं, और इनके ऊपर कुछ रोक भी लगाया है।
यही मैं कह रहा था कि नेचुरल गार्डियन के ऊपर भी माइनर को लेकर कुछ लिमिटेशंस लगाई गई हैं, वो सेक्शन 8 है। अब देखिए, natural guardian has the power to do all acts which are, नैसर्गिक संरक्षक उन सब कार्यों को करने की शक्ति रखता है जो पहला नेसेसरी हो। तो ऐसे कोई भी एक्ट जो बच्चे के लिए नेसेसरी है वो सारे काम नेचुरल गार्डियन कर सकता है। जो एक्ट रीजनेबल हो, युक्ति युक्त हो, बच्चे के बेनिफिट के लिए हो, for realisation protection for benefit of minors estate, मतलब माइनर की संपत्ति के बेनिफिट के लिए, रियलाइजेशन के लिए, प्रोटेक्शन के लिए जरूरी है, वो सारे एक्ट, डू ऑल एक्ट्स, वो कौन कर सकता है? वो नेचुरल गार्डियन कर सकता है। तो समझ में आया नेचुरल गार्डियन कितने काम कर सकता है? नेसेसरी, रीजनेबल, जो बेनिफिशियल हो माइनर के लिए, बेनिफिट करता हो उसके एस्टेट को, वो सारे काम कर सकता है। लेकिन दूसरी तरफ इनके पास पावर है तो इनके ऊपर रोक भी लगाई है हमने। चलो क्या क्या निर्बंधन है? Guardian can in no case bind the minor by a person, by a, by a pursuant covenant की थोड़ा सा कुछ गलत लग रहा है, पर्सनल होगा ये, बाय अ पर्सनल कोवेनेंट। देखिए, संरक्षक किसी भी दशा में अप्राप्त व्यय को व्यक्तिगत संविदा द्वारा आबद्ध नहीं कर सकता। कोई भी पर्सनल कोवेनेंट या एग्रीमेंट्स करके आप किसी भी दशा में माइनर को आप क्या नहीं, बाउंड नहीं कर सकते। आगे देखिए, shall not without permission of court, इनके ऊपर दूसरी रोक क्या लगी है? पहले तो आप माइनर को बाइंड नहीं कर सकते, दूसरी बात किसी भी सिचुएशन में shall not without the permission of court, आप ये दो काम नहीं कर सकते, पहला और दूसरा दोनों काम क्या है दोस्तों? पहला, माइनर की प्रॉपर्टी को आप बंधक नहीं रख सकते, ध्यान से देखिएगा, माइनर की प्रॉपर्टी को मॉर्गेज या बंधक नहीं रख सकते, माइनर की प्रॉपर्टी को आप चार्ज पर नहीं रख सकते, सेल नहीं कर सकते, गिफ्ट नहीं कर सकते और एक्सचेंज विनिमय नहीं कर सकते। मतलब ये नेचुरल गार्डियन के ऊपर रोक लगी हुई भैया, माइनर की प्रॉपर्टी को आप ये सब नहीं करेंगे। कौन सी प्रॉपर्टी? जो कि एक इमूवेबल प्रॉपर्टी है माइनर की। तो माइनर की इमूवेबल प्रॉपर्टी को ना तो मॉर्गेज किया जा सकता है, ना ही भारित किया जा सकता है, विक्रय किया जा सकता है, दान किया जा सकता है, विनिमय किया जा सकता है। Get my point? इसके अलावा दूसरा लीज की भी बात आती है दोस्तों, पट्टा कहते हैं इसको। माइनर की प्रॉपर्टी को आप फॉर मोर देन 5 इयर्स के लिए आप पट्टा भी, भी नहीं दे सकते। आप कभी भी माइनर की प्रॉपर्टी को क्या नहीं कर सकते, लीज पर नहीं दे सकते। इसके अलावा एक बहुत प्यारी सी बात बोली गई है, अगर लीज की बात करें तो अब एक साल का भी आपको पॉइंट याद रखना होता है। Lease for more than 1 year from the date minor attains majority. मान लीजिए 1 जनवरी 2022 को बच्चा बड़ा हो गया, वयस्क हो गया, मेजर हो गया, तो क्या अब क्या अब माइनर की प्रॉपर्टी को पांच साल के लिए आप दे सकते हैं? नहीं, आप माइनर की प्रॉपर्टी को सिर्फ मोर देन वन ईयर नहीं कर सकते हैं भाई। यस, यहां से पढ़ो, shall not without the permission of court lease for more than five year. तो ये नॉट यहां पर अप्लाई हो रहा है, ठीक है, और यहां पर भी। तो मतलब आप पांच साल से ज्यादा के लिए ना तो लीज पर दे सकते हैं, और cannot lease without the permission of court for more than one year in case from the date minor attains majority. अगर माइनर ने मेजॉरिटी अटेंड कर ली है तो उस केस में आप एक साल से ज्यादा के लिए लीज पर नहीं दे सकते। इन जनरल पांच साल से ज्यादा नहीं, ये जनरल हो गया आपका। इन एक्सेप्शनल सिचुएशन अगर वो मेजॉरिटी की बात आ जाती है माइनर की, तो एक साल से ज्यादा के लिए आप लीज पर नहीं दे सकते। In general mortgage, charge, sale, gift, exchange, lease पे रोक लगाई गई है। एक रेस्ट्रिक्शन और है, जरा और सुनिएगा, किसके ऊपर? नेचुरल गार्डियन के ऊपर। ये सेक्शन सिक्स के साथ पढ़ना है आपको। Disposal of immovable property in contravention of section eight. अगर आपको सेक्शन आठ में मना किया गया है, अगर आपको, हाँ एक साल तक आप कर सकते हैं, एक साल से ज्यादा नहीं। अब देखिए, अगर आपको सेक्शन आठ में मना किया गया है कि भैया तुम क्या नहीं कर सकते हो, तुम माइनर की प्रॉपर्टी को बेच या गिफ्ट या कुछ भी नहीं कर सकते हो, लेकिन आप वो सारे काम कर रहे हो, तो आपका जो वो, वो उल्लंघन कहलाएगा, वो धारा आठ का उल्लंघन कहलाएगा। तो धारा आठ के उल्लंघन में किया गया स्थावर संपत्ति का व्ययन, धारा आठ के धारा आठ के उल्लंघन में किया गया स्थावर मतलब इमूवेबल प्रॉपर्टी का जो व्ययन होता है वह क्या होगा? शून्यकरणीय होगा, वॉइडेबल होगा दोस्तों। हम्म, गेटिंग माय पॉइंट? हाँ, मेजॉरिटी अगर वो अटेंड कर लेता है तो एक साल से ज्यादा नहीं। अब देखिए, धारा आठ के उल्लंघन में किया आपने, धारा आठ में क्या बोला गया था, ये सब काम मना है और यही सब काम कर रहे हो, तो वॉइडेबल शून्यकरणीय हो गया। अब एक और बात देखिए, disposal of immovable property can be granted by court in case of necessity. अब इसका मैं कह सकता हूं ये अपवाद के रूप में है। देखो, ये आपका पहला पॉइंट था, इसके बाद ये आपका दूसरा पॉइंट कह सकते हैं, ये आपका तीसरा पॉइंट है कि क्या इमूवेबल प्रॉपर्टी को डिस्पोज ऑफ किया जा सकता है? इन जनरल नहीं किया जा सकता, लेकिन अगर कोई आवश्यकता, नेसेसिटी आ गई, या फिर for an evident advantage at the minor, minor का बेनिफिट है कि इस इमूवेबल प्रॉपर्टी को बेच, बेच दिया जाए, तो उस केस में ही आप केवल माइनर की प्रॉपर्टी को डिस्पोज ऑफ या फिर बेच सकते हैं। चलिए यार, चार पॉइंट था, एक दो, प्लीज वेट।
एक पॉइंट कहीं गायब लग रहा है भाई, चलिए देखते हैं। एक disposal of property in contravention voidable होगा, ठीक है चलो केस देखिए, तीन ही होगा क्या पता। मानिक चंद वर्सेस रामचंद 1981 का सुप्रीम कोर्ट का लैंडमार्क जजमेंट था। The natural guardian has been empowered to do all such acts which are necessary for welfare and benefit of the child. नैसर्गिक संरक्षक वह सब कार्य करने की शक्ति रखता है जो कि बच्चे के कल्याण तथा लाभ के लिए आवश्यक हो। बताइए किस सेक्शन में ये आएगा, जल्दी से बताइए दोस्तों। पांच मिनट का दस मिनट का लेक्चर है, अभी मैं आपको पांच क्वेश्चन प्री के और करा दूंगा इसी के साथ, जल्दी से बताइए। हम्म, फटाफट करिए। नहीं जी गलत हो रहे हैं आप लोग, आई होप आप सभी को एक बार वापस ध्यान देना चाहिए। मैं पूछ रहा हूं कि for the welfare and benefit of the minor, section eight है तो उसी में बोल रहे हो, एक और सेक्शन है पैरामाउंट कंसीडरेशन ऑफ चाइल्ड, उसमें भी क्या आप लिख सकते हैं इसको? जरा जल्दी से बताइएगा स्टूडेंट्स, प्लीज जल्दी बताएं। आप लोग के जितने जल्दी आंसर्स आएंगे उतने जल्दी मैं आगे बढ़ूंगा। तो सेक्शन तेरह भी इसमें डाल सकते हैं कि नहीं डाल सकते हैं? यस। अब चलिए आगे की बात। एक चंद्रवर्ती वर्सेस थंकम्पन का केस था दो हज़ार नौ के सिचुएशन में। देखिए ये क्या कहता है स्टूडेंट्स, इस सिचुएशन में क्या बोला गया था, property alienated by mother not being a natural guardian. एक माइनर की प्रॉपर्टी को मदर ने एलाइनेट कर दिया बट वो नेचुरल गार्डियन नहीं थी, also without obtaining permission of court, court की बिना परमिशन से बेच रही है। Alienation of property to to the extent of minor's interest was void ab initio. तो अगर ऐसा आप कर रहे हैं तो आपकी एलाइनेशन मतलब प्रॉपर्टी जो आप बेच रहे हैं वह क्या कहलाएगी, वह वॉइड एब इनिशियो कहलाएगी। Getting my point? अब देखिए वेरी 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 इंपॉर्टेंट एक और क्वेश्चन है जो एग्जाम में आएगा आपके, सेक्शन नाइन टेस्टामेंट्री गार्डियन, वसीयती वसीयती संरक्षक क्या होते हैं दोस्तों, देखिएगा। These are those guardians of a minor who are appointed by will of natural guardian. Testamentary guardian वो गार्डियन होते हैं, मैंने चार्ट में सेक्शन नौ लिखवाया था कि नहीं लिखवाया था टाइप्स ऑफ गार्डियन में, तो वो अब नम्मा पॉइंट पढ़ा रहा हूं, नम्मा सेक्शन, कि these are those guardians of a minor who are appointed by will of natural guardian, जिनको एक वसीयत के माध्यम से, विल के माध्यम से अपॉइंटमेंट किया जाता है। Getting my point? Section nine का क्लॉज फाइव इसी के रेस्पेक्ट में क्या कह रहा है, तो who is testamentary guardian?
Who are appointed by will of natural guardian, जिनको नेचुरल गार्डियन वसीयत बना के अपॉइंटमेंट करके जाते हैं वो टेस्टामेंट्री गार्डियन है। इसी के रेस्पेक्ट में 9 का क्लॉज 5 क्या कहता है? Guardians appointed by will shall have right to act as minor's guardian after the death of father and mother. हाँ, ये बात आप याद रखिएगा। अब जैसे जो जीवित माता पिता, वास्तविक माता पिता हैं, वो जो विल बना के जाते हैं दोस्तों, तो क्या हाथों हाथ वो आ, काम करने लग जाएंगे क्या? नो। वो गार्डियन क्या करेंगे दोस्तों, वो गार्डियन जब नेचुरल गार्डियन की डेथ हो जाएगी तब उसके बाद वसीयत खुलती है, उसमें नाम देखा जाता है, तब वो इफेक्ट में, प्रभाव में आते हैं। अब देखिए इन इनके पावर्स की बात करते हैं। एक्सरसाइज ऑल सच पावर्स और राइट्स ऑफ नेचुरल गार्डियन, मतलब जो ये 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 जो गार्डियन होते हैं ना, टेस्टामेंट्री जो वसीयत से बने हैं, इनके पास वो सारे के सारे पावर्स और अधिकार होते हैं जो एक नेचुरल गार्डियन के पास होते हैं, नैसर्गिक संरक्षक के। सारे के सारे पावर वो टेस्टामेंट्री के पास चले जाते हैं और अधिकार। And plus have all restrictions as given under section 8। हाँ, जो सेक्शन 8 में नेचुरल गार्डियन के ऊपर रोक लगी थी वह टेस्टामेंट्री के ऊपर भी एज इट इज लगेगी। अरे भाई, आप राइट्स और लाइबिलिटीज ले रहे हो तो साथ साथ रेस्ट्रिक्शंस भी तो लोगे। अब देखिए 9 का क्लॉज 6 बहुत इंपॉर्टेंट है। Right of testamentary guardian ceases on marriage of girl. ये कोई नई बात तो नहीं बता रहा हूं। तो नेचुरल गार्डियन के भी guardianship खत्म हो जाते हैं जब पुत्री का विवाह हो जाता है, तो इस सिचुएशन में भी अगर गर्ल का मैरिज हो जाता है तो यहां पर भी उनके guardianship के राइट खत्म हो जाएंगे। सेक्शन 9 के संबंध में एक चार्ट और देखिए, who can appoint testamentary guardian. Testamentary मतलब वसीयती संरक्षक को कौन नियुक्त करेगा। अगर हिंदू पिता की बात करूं, हिंदू पिता के केस में कौन नियुक्त करेगा? Who is natural guardian of minor legitimate children. अरे भाई, जो नेचुरल गार्डियन है वही तो टेस्टामेंट्री को अपॉइंट करता है, अभी बताया मैंने। तो सेम हिंदू पिता बिल्कुल टेस्टामेंट्री गार्डियन बना सकता है। दूसरी बात, हिंदू विडो, क्या हिंदू विधवा भी टेस्टामेंट्री गार्डियन बना सकती है? बिल्कुल। Who is entitled to act as natural guardian. अगर कोई हिंदू विधवा नेचुरल नैसर्गिक संरक्षक के तौर पर एंटाइटल्ड है, हकदार है, तो वह भी टेस्टामेंट्री गार्डियन को अपॉइंट कर सकती है। तीसरा, अगर हिंदू मदर की बात की जाए, मान लीजिए हिंदू माता है, when father has become disentitled, अगर फादर डिसएंटाइटल्ड हो जाए, फादर की बात ही खत्म हो जाए, तो मदर भी क्या टेस्टामेंट्री गार्डियन विल के द्वारा अपॉइंट कर सकती है? यस, अपॉइंट कर सकती है। चौथा, वापस से हिंदू मदर एक और लिखा हुआ है, माइनर के इलेजिटिमेट चिल्ड्रन है, मतलब अगर कोई माइनर इलेजिटिमेट बच्चा है तो उस केस में भी Hindu mother testamentary guardian appoint कर सकती है।
ठीक है, यहां पर माइनर लेजिटिमेट चिल्ड्रन था। आपको पता है ना, जब लेजिटिमेट की बात आती है तो फादर तो ही है, बट इन एनी सिचुएशंस अगर इलेजिटिमेट चाइल्ड की बात आ जाती है तो माता को ही प्राथमिकता दी जाती है। ये बात तो आपको अच्छे से पता ही होगा, मैंने 10 बार बता दी है। अब देखिए, क्या टेस्टामेंट्री गार्डियन को रिमूव किया जा सकता है? तो आप अगर अपनी बेयर एक्ट पढ़ेंगे तो ये आपको कंटेंट नहीं मिलेगा। रीजन इज दैट यह मेंस का आंसर राइटिंग है। तो रिमूवल ऑफ टेस्टामेंट्री गार्डियन के बारे में बहुत दो पॉइंट छोटे से दिए गए हैं, बट विस्तार में नहीं दिया गया है। देखिए सेक्शन 39, जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया था, of the guardian and wards act. जब आप गार्डियन और वार्ड एक्ट पढ़ेंगे उसके अंदर एक सेक्शन धारा 39 है, वह क्या बताती है? कुछ ग्राउंड्स के बारे में बताती है, कुछ आधार बताती है किस आधार पर टेस्टामेंट्री गार्डियन को हटाया जा सकता है। ठीक है, वसीयती गार्डियन संरक्षक को हटाया जा सकता है। तो grounds on which a testamentary guardian could be removed, ये बताया गया सेक्शन 39 में। It may be noted that here that the above sections has not been abrogated by the present act of 1956। मतलब जो वर्तमान में Hindu minority and guardianship act 1956 है, उसने कभी भी किसी भी सिचुएशन में दोस्तों इस एक्ट के गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट के 39 सेक्शंस को एब्रोगेट नहीं किया है। मतलब हमारा जो हिंद सेक्शन 2 को याद करो, Hindu minority and guardianship act का सेक्शन 2 क्या कहता है कि भैया जो हमारा ये एक्ट है यह सप्लीमेंटल है किसका, 1890 का। तो वही बात फिर बोल रहा है, देखो ना जी, कि ये जो एक्ट है section Hindu minority and guardianship act 1956, इसने एब्रोगेट नहीं किया कभी भी इस, इस एक्ट के सेक्शन 39 को, इसलिए ये एक्ट तो लागू होता ही होता है 1956 के साथ साथ सेक्शन 39 भी रिमूवल के केस में लागू होगा ही होगा। Hence it stands a good law even today. मतलब आज की डेट में Hindu minority and guardianship act 1956 तो अप्लाई होता ही होता है टेस्टामेंट्री गार्डियन के केस में, साथ साथ जो आपका, अ, गार्डियन एंड वार्ड्स एक्ट आपने पढ़ा है 1890 दोस्तों, यह भी लागू होता है। इसका सेक्शन 39 जो है वह इसके साथ पढ़ा जाना चाहिए। तो आप सभी को बता दूं इसके अंतर्गत दो ग्राउंड्स दिए गए हैं। कितने ग्राउंड्स दिए गए हैं? दो ग्राउंड्स दिए गए हैं। जबकि अगर इसकी बात करूं तो इसके अंदर मैनी ग्राउंड्स दिए गए हैं। चलिए इन ग्राउंड्स को पढ़ के हम आगे आंसर राइटिंग को कंप्लीट करते हैं। Getting my point? अब देखिएगा Many grounds. पहला, a testamentary guardian could be removed on the following grounds as mentioned in section 39। धारा 39 के अनुसार एक टेस्टामेंट्री गार्डियन को रिमूव किया जा सकता है in the guardian and wards act. पहला, अगर वो एब्यूज ऑफ ट्रस्ट करे, मतलब उसको जिस ट्रस्ट के, जिस विश्वास के भरोसे उस गार्डियन को लाया गया था, वसीयत के द्वारा नियुक्त किया गया था, उसने अपनी क्या कहते हैं, विश्वास को ही एब्यूज किया है। Continuous failure to perform the duty, अपने ड्यूटीज को परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। Incapacity to perform the duty, मतलब अपनी ड्यूटी को परफॉर्म करने में इनकैपेबल हो गया है। इल ट्रीटमेंट और neglect to take proper care of his ward, वो अपने वार्ड का इल ट्रीटमेंट कर रहा है, केयर नहीं कर रहा है। Continuous disregarded to any of the provisions of the act, मतलब अधिनियम के किसी भी प्रावधान की लगातार अवहेलना कर रहा है। फिर छठा point, conviction in case of an offence relating to lapses in the character, ठीक है। फिर उसके बाद कैरेक्टर में गड़बड़ हो गया। कीपिंग एन एडवर्स इंटरेस्ट, अगर वह एडवर्स इंटरेस्ट रख रहा है, बच्चे के हित में ना रख के अपना हित को साध रहा है। Ceasing to reside within the local limits of jurisdiction of the court, वह अदालत के अधिकार क्षेत्र की स्थानीय सीमाओं के भीतर निवास करना बंद कर दे, अमेरिका चला जाए। इंसॉल्वेंसी और बैंकरप्सी, दिवालिया या दिवालियापन जो भी है, कंगाल हो जाए, कहने का मतलब विजय माल्या। आगे चलिए, तो इन सभी सिचुएशंस में दोस्तों इन नौ पॉइंट्स पर क्या कोई टेस्टामेंट्री गार्डियन रहेगा? नो। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ऐसे नौ पॉइंट आपको बना के आने हैं। जब पूछा जाएगा टेस्टामेंट्री गार्डियन के बारे में तो Hindu minority and guardianship act 1956 के सिर्फ दो ग्राउंड लिख के आओगे ना तो उतने ही नंबर देगा वो। इसको भी साथ में लिख के आना जरूरी है। In addition to the above, जो अभी नौ पॉइंट दिए गए उसके अतिरिक्त the Hindu minority and guardianship act 1956 mention the following grounds. अब ये एक्ट कौन कौन से आधार बताता है? दो आधार। पहला देखो, if he ceases to be a Hindu, यदि वह हिंदू नहीं रहता है, जो टेस्टामेंट्री गार्डियन है वह हिंदू ही नहीं रह पाए, तो भैया तुम टेस्टामेंट्री गार्डियन नहीं रहोगे। Has completely and finally renounced the world by becoming a hermit और एसेटिक, और उसने रिनाउंस कर दिया वर्ल्ड को, हर्मिट हो गया हो, तो उस केस में भी क्या होगा, वह गार्डियन नहीं रह पाएगा। तो ये सारी चीजें होती हैं कि टेस्टामेंट्री गार्डियन कब वह नहीं रहेगा। आई होप रिमूवल का अगर क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग बड़े ही विस्तार से, बड़े ही प्यार से अब आंसर राइटिंग कर सकते हैं। हाँ, समझ में आ जाए तो थम्स अप जरूर करते जाइए। Who can apply for the appointment as guardian, कौन कौन गार्डियनशिप के लिए अप्लाई कर सकता है? अब आप देखो, सोचो यार गार्डियनशिप कैसे ले सकते हैं, जरा देखते हैं। The court can consider the appointment of a guardian on the application of, आपको एप्लीकेशन देनी पड़ेगी। The person desiring to be appointed और claiming to be the guardian of the minor.
मतलब नियुक्त होने की इच्छा रखने वाला या नाबालिग जो अप्राप्त है का अभिभावक होने का दावा करने वाला व्यक्ति। कोई व्यक्ति क्लेम कर रहा है कि मैं इसका पेरेंट हूं, अप्लाई करिए। दूसरा, कोई भी रिलेटिव है, कोई भी मित्र है माइनर का, वह भी अप्लाई कर सकता है guardianship के लिए। और इन दोनों सिचुएशंस में तो आपको समझ में आ गया, एक क्लेमेंट है, पहले वाले में क्या लिखेंगे शॉर्ट में, जो क्लेमेंट है दावा कर रहा है वह, दूसरे में आपने देख लिया कोई अगर रिलेटिव है उसका तो वह तो आएगा ही, साथ में कोई मित्र है तो वह मित्र भी यहां पर आ जाएगा। क्या कह रहा हूं, अरे यार, कोई भी रिलेटिव है या कोई भी फ्रेंड है तो वह भी आ ही जाएगा। लेकिन कलेक्टर भी क्या इसमें रोल प्ले करता है, याद रखिएगा। The collector मतलब कलेक्टर ऑफ डिस्ट्रिक्ट, जिले का जो कलेक्टर होता है या अदर एरिया का है in which minor ordinary resides और माइनर होल्ड्स द प्रॉपर्टी, वह कलेक्टर भी अप्लाई कर सकता है किसी के लिए कि भैया guardianship के लिए। तो कलेक्टर ऑफ डिस्ट्रिक्ट भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। The court can consider the application of guardian on the application of claimant, on the application of relative, on the application of friend, on the application of collector of the district. If the minor belongs to a class, then the collector having authority with respect to that class. अगर कोई क्लास की बात कर रहे हैं, किसी अवयस्क किसी वर्ग का है, तो उस वर्ग के संबंध में अधिकार रखने वाला कलेक्टर भी guardianship के लिए अप्लाई कर सकता है। फिर उसके बाद हम देखेंगे सेक्शन 11 के बारे में। सेक्शन 11 कहता है de facto guardian, very very important है दोस्तों, इसे वस्तुतः संरक्षक कहते हैं। प्री में पता नहीं क्यों ये क्वेश्चन पूछा जाता है। डी फैक्टो गार्डियन का रोल, डी फैक्टो गार्डियन का रोल पहले जमाने में बहुत ज्यादा था, लेकिन आज के जमाने में इसके रोल को 1956 का जब से कानून आया है, इसके रोल को खत्म कर दिया गया है। अब लेकिन क्वेश्चन आपका मेंस में जरूर बनेगा। दो तरह के गार्डियन मैं पढ़ाने जा रहा हूं जो 100% दोनों में से कोई एक प्री में या मेंस में पूछा जाएगा। देखिए डी फैक्टो गार्डियन कौन होता है? A minor child when he has no legal guardian, some nearer relation takes the responsibility of management. अरे आप समझते नहीं है क्या? जैसे हम्म ऐसा हो सकता है जैसे कि natural guardian real mummy papa, adopted parents कौन हो गए जो विल के द्वारा अपॉइंट टेस्टामेंट्री हो गए, अब कोर्ट अपॉइंट करती कोर्ट वाले हो गए। लेकिन कुछ ऐसे माइनर होते हैं जैसे उनकी बुआ है कि इसको बड़ा पाला पोसा किसने, बुआ ने, इसको पाला पोसा किसने, पड़ोस की भाभी जी ने, पड़ोस की दाई ने, चाची ने। तो कहने का मतलब कुछ ऐसे गार्डियन होते हैं ना तो उनको कोर्ट अपॉइंट करता है ना कोई कहता है, बस वो उसके पड़ोसी हैं या उसके रिलेटिव हैं, उस बेस पर उसको पूरा पाल पोस कर बड़ा करते हैं, तो वो उसके ऑटोमेटिक गार्डियन बन जाते हैं, उनको कभी अपॉइंट नहीं किया जाता है। Getting my point? They are called de facto guardian. लेकिन 1956 में इस डी फैक्टो गार्डियन को हटा दिया गया है। लेकिन इसके अंदर थोड़े से कंटेंट को और आप जानिएगा।
एंड ये मैनेजमेंट ऑफ हिज प्रॉपर्टी की टेक केयर करते हैं, ये लीगल गार्जियन नहीं होते हैं। And on his application to the court as guardian, if the court appoints him, he becomes the court guardian. हाँ, अगर ये लोग चाहें तो ये बाद में कोर्ट को अप्लाई करके गार्डियन बन सकते हैं, लेकिन in general de facto guardian initially कोई कोर्ट के द्वारा अपॉइंट नहीं होता है। However, such persons if he does not make application to the court, but अगर ये व्यक्ति कोर्ट को एप्लीकेशन नहीं देते हैं but manages the property of the minor, he is referred to as de facto guardian. Getting my point? मतलब इनको कोर्ट अपॉइंट नहीं करता, ये लीगल गार्डियन नहीं होते हैं, फिर भी ये क्या कहलाएंगे? डी फैक्टो, मतलब वस्तुतः संरक्षक कहलाएंगे। इनको डी फैक्टो मैनेजर भी कहा जाता है दोस्तों, because a de facto guardian of a minor is neither a legal guardian nor a testamentary guardian and nor a guardian appointed by the court. ना तो यह लीगल गार्डियन होते हैं, ना ही ये टेस्टामेंट्री होते हैं, ना ही कोर्ट के द्वारा अपॉइंटेड होते हैं। बट ये होते कौन है? He is a person who himself has taken over the management of affairs of the minor. इन्होंने खुद ने ही उस अप्राप्त व्यय की प्रॉपर्टी का मैनेजमेंट अपने हाथ में ले लिया है। As if he were a natural guardian, वो ऐसे इसकी देखभाल करते हैं जैसे वो नेचुरल गार्जियन है। Getting my point? He had, अब इसके बारे में और डिफेक्टो के बारे में सुन लो, इनके पास कोई भी लॉफुल अथॉरिटी नहीं होती है, but can dispose of the property in case of emergency. Getting my point? अगर इमरजेंसी आ गई तो प्रॉपर्टी बेच सकते हैं, बट इन जनरल कुछ नहीं कर सकते ये, they have no authority. But such de facto guardian powers to dispose of the property is abolished. यही पॉइंट आपको याद रखना है। पहले इनके पास इमरजेंसी के केस में पावर दिया गया, लेकिन जैसे ही 1956 में एक सेक्शन 11 का निर्माण हुआ, उसी की, उसी के निर्माण से डी फैक्टो गार्डियन के इस पावर को भी छीन लिया गया। क्या बोला गया? Such de facto guardian power to dispose of the properties abolished, खत्म कर दिया गया है by section 11 of this act. Getting my point? समझ में आ गया? डी फैक्टो गार्डियन वस्तुतः संरक्षक अब कभी भी माइनर की प्रॉपर्टी को बेच नहीं सकता है। Powers of de facto guardian, चलिए इसके पावर को सेक्शन 11 में खत्म कर दिया गया, यही बात रिपीट है आपका। अब एक लास्ट पॉइंट आप सभी को बता रहा हूं बड़े प्यार से। प्री में यह भी एक क्वेश्चन आया जो बेयर एक्ट में नहीं है, आपके बेयर में यह क्वेश्चन नहीं है, बट ये पूछा जाता है कि भैया अब सब गार्जियन पढ़ ही लिए हैं तो एडहॉक को क्यों छोड़ें, जरा एडहॉक के बारे में भी सुन लीजिए। एडहॉक गार्डियन कौन होता है?
When a person acts as a guardian of the minor for certain particular purpose, जब कोई एक व्यक्ति किसी अप्राप्त वय के लिए, किसी विशेष उद्देश्य के लिए, फॉर सर्टेन पर्टिकुलर पर्पस, किसी विशेष उद्देश्य के लिए कार्य करता है, एक्ट करता है, he would be known as ad hoc guardian. बस बात खत्म। और जैसे ही वो ऑब्जेक्ट खत्म हो जाता है उसकी guardianship वो छोड़ देता है। And ad hoc guardian does not find any place in the act, इसको पूरे एक्ट में कहीं जगह नहीं दी गई है। And any alienation of minors property by him would be void. अगर यह, यह एडहॉक गार्डियन माइनर की कोई भी संपत्ति को बेचता है तो संपत्ति अगर बेचता है तो वह क्या कहलाएगा दोस्तों? वह कहलाएगा शून्य। क्या कहलाएगा? शून्य। Getting my point? I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। एक केस था, उसको भी सुन लीजिए जाते जाते, Mohini versus Virendra Kumar 1997। Supreme Court has held that the controlling consideration in deciding the custody of the child is the welfare of the minor and not the right of the parents. मतलब बच्चे की कस्टडी किसके पास दी जाए, ये एक प्रश्न आता है कि बच्चे की कस्टडी पिता के पास दी जाए कि माता के पास दी जाए। तो आज लैंडमार्क जजमेंट्स के द्वारा यह कहा गया है कि बच्चे की कस्टडी उस व्यक्ति को दी जाएगी जिस व्यक्ति, जिसमें बच्चे का भला होगा, जिसमें बच्चे का वेलफेयर होगा। मतलब अगर बच्चे का वेलफेयर माता के पास है तो माता को दो कस्टडी, नहीं तो पिता को दीजिए। तो अब प्रायोरिटीज को भी select Supreme Court as a लकीर का फकीर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट कहता है अगर बच्चे का भला है माता के पास तो माता के पास कस्टडी जाएगी, पिता के पास भला है तो पिता के पास जाएगी। लास्ट एक और केस देख लीजिए, Sumedha Nagpal versus state of Delhi. Supreme Court इसमें क्या कहा कि father's right to custody of children is neither an absolute nor indefeasible one, welfare of the child is the paramount consideration. जो आपने सेक्शन 6 में पढ़ा है कि हमेशा पिताजी का पहला राइट होगा, तो उसमें बोला गया नहीं, पिताजी का राइट अगर, अगर बच्चे का भला माताजी के पास है तो पिताजी के राइट को भी हटाया जा सकता है इन एनी सर्कमस्टांसेस। ये हमने रट नहीं लिया है कि पिता है तो पिता के पास ही जाएगा। बस इतनी सी बात सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि हम सिचुएशंस को भी देखेंगे जी, हम फैक्ट्स को भी चेक करेंगे, राइट। तो ये था आपका पूरा एक्ट दोस्तों। I hope मैं आप सभी को उम्मीदों पर खरा उतरा हूं। आप लोग मेरे, अ, Anoop Upadhyay के नाम सर्च कर लीजिएगा, LINKING LAWS Anoop sir के नाम से टेलीग्राम चैनल है, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। कुछ अब आपकी बातें हो दोस्तों क्लास के बारे में, इधर उधर के बारे में, तो आप मेरे से पूछिएगा, मैं आपको सारा जवाब दूंगा। और आप सभी को बता देना चाहता हूं, ये मेरा एफर्ट था आप सभी के लिए। LINKING REGULAR 2.0 4 मई 2023 से जो स्टार्ट है, यहाँ पे मैं Anoop Upadhyay आप सभी को पढ़ा रहा हूँ, इसे ज्वाइन कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ के लिए मेंस बैच आ रहा है जो फोर ट्रिपल नाइन में, LINKING कोड यूज करके Subscribe कर सकते हैं। UP local laws with integrated test series 15 days rapid revision चल रहा है, बिल्कुल अभी खत्म भी हो जाएगा, 4210 में है, LINKING कोड लगा सकते हैं। इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट भी है, 20% आप सेव कर सकते हैं because price increasing by 20% right now from tomorrow. And GS Mahapack है, इसे भी आप देख सकते हैं, हिमाचल प्रदेश के Judiciary के लिए भी है। Why Unacademy subscriptions? These are the benefits for Unacademy subscriptions: access to all batches, questions bank, curated test series, comprehensive notes, mains test series, इस तरह से सारी चीजें आपको दी गई हैं। कॉन्ग्रेचुलेशंस बोल सकते हैं सभी लोगों को। स्पेशल क्लास में interactive class, polls, raise hand, never miss class, lecture notes, any time any anywhere facilities are given. Plus की बात करें तो 6 12 20 18 24 मंथ्स के कोर्सेज है। आइकॉनिक में भी 6 12 24 मंथ कोर्सेज है, जहां LINKING कोड यूज करके Subscription ले सकते हैं। What is mean by paramount welfare? Paramount welfare का मतलब चाहे कुछ भी करो, कोई भी कारण लो, कोई भी एक्शन लो, कोई भी डिसीजन लो, बच्चे का भला होना चाहिए। मतलब बच्चे का कल्याण सर्वोपरि कहलाता है पैरामाउंट कंसीडरेशन। ओके, अब देखिए प्लस में live class, weekly test, unlimited access, structured courses, iconic में personal guidance, study plan, test analysis और एक्सपर्ट्स की गाइडलाइन प्रोवाइड की जाती है। कोई भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट है तो आप उसकी रिपोर्ट बग्स बाउंटी के माध्यम से कर सकते हैं। आई होप आप सभी को मेरी क्लास पसंद आई होगी। Thank you so much. फिर से मिलेंगे कल कुछ नई चीजों के साथ। आप लोग का साथ ऐसे मिल, मिला रहे, बरकरार रखें। आपके जो भी चीजें हों कमेंट बॉक्स में आप लिखते लिखा करिए, उनको मैं ऑब्जर्व भी कर रहा हूं और फॉलो भी कर रहा हूं। हम्म, चलिए, हाँ, अब इसके बाद आपका जो गर्ग जी 24 मेंटेनेंस है ना हिंदू मैरिज एक्ट का, अगला मेंटेनेंस एक्ट है, इसलिए अब इस एक्ट के बाद वही लेके आन, आने वाला हूं। गर्ग ओके, निश्चिंत रहिए, मुझे याद है वह टॉपिक मैं 24, 25, 26, 27 में लेके आने वाला हूं। Thank you so much. Please provide PDF of this lecture. ठीक है, मैं अभी बोल देता हूं, पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। मैं Anoop Upadhyay आप सभी से विदा लेता हूं। पूरा एक्ट एक शॉर्ट में मैंने कराया है। एक, एक लेक्चर आपको पसंद आए हो तो जरूर बताइएगा। हाँ, जब आप एग्जाम में बैठे इससे बाहर अगर क्वेश्चन कोई आ जाए तो बताइएगा, और हाँ, पढ़ाया हुआ आ जाए तो शर्माना मत, आके जरूर कमेंट करके बताइएगा कि हाँ सर ये आप लेके आए थे, ये मेंस में आया है, ये क्वेश्चन आपने बोला था, ये प्री में आया है, राइट। चलिए आज के लिए इतना ही। मैं Anoop Upadhyay आप सभी से विदा लेता हूं। सभी को जय हिंद, जय भारत। Thank you.